जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस्समिजन यूटूब चैनल और दोस्तो एप में दोस्तो बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोर्च भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है ठीक है तो दूस्तो हम देखें की प्लेश टूर में आपको इस परकार से देखेंगा यह Self Study Classes ठीक है यह Play Store में आपको Self Study Classes का एप दिखने बाला है ठीक है यह Image उसमें डली है यह Icon यह Logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तो इसको install करना है यहां से आप install करेंगे ठीक है अब install करेंगे तो बहाँ पर आपको number मांगेगा Gmail number मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप register करके आँगे बढ़ेंगे तो साथियो आज का session स्टार्ट करते हैं अगर अभी तक आपने self study classes app download नहीं किया है तो play store में search करें self study classes और app जरू download करने ठीक है तो दोस्तो आज का अपना पहला प्रसन इसके पहले अपने वर्नमाला को बहुत अच्छे से पढ़ा था अब आपसे पूछा जाता है यहाँ पर कि कौन सा सन्युक्त बेंजन हैं तो सन्युक्त बेंजन में चार विकलप आपके पास हैं छा है ना चा टा और अव तो सन्युक्त बेंजन पूछा गया तो सन्युक्त बेंजन हम पढ़ते हैं दोस्तों कौन कौन से छा स्रा ग्या औ च्छाइब अंगला कोस्ट्चन आपको बताना है दोस्तो छा भणी का उच्चान स्थान क्या है चार विकल्ब है आपके पास दंत है तालब है, ओस्ट है या फिर वर्स से है तो आप लगाईए मैंने आपको बताई थे कि जब हम 5 बर्ग पड़ते हैं और 5 बर्ग काचा टाटापा तो काबर्ग कंट से बोला जाता है उसके बाद चाबर्ग तालू से बोला जाता है का चा टा वर्ग जो मूर्दा होता है ता वर्ग जो होता है दोस्तो वो दंत से और पा वर्ग होता है ओष्ट से ठीक है यहाँ पर आप से च्छा पूछा गया तो यह च्छा किस वर्ग में आता है यह आता है चा वर्ग में ठीक है तो चा वर्ग के जितने भी अक्षर होते व परनो होते हैं, वो काय से बोले जाते हैं? दोस्तो, वो बोले जाते हैं तालू से, है ना, तालू से बोले जाते हैं, तो आपका उत्तर भी क्या हो जाएगा यहाँ पर? C number चा क्या है तालब है ठीक है अंगला question देखो कौन तालब ध्धोनी है तालब ध्धोनी बताना है अब आपसे बनेगा question तो फटाक से बताईए comment में चार बिकल्प आपके सामने और तालब ध्धोनी आपसे पूछा गया है तो दो second आपको दिये जाते हैं और आपने बिल्कुल सही answer का chain किया है किसर जो तालब ध्धोनी है वो है चाबर्ग जो है चाबर्ग चाचाजा ये तालू से उच्चड़त होते हैं तो आपका उत्तर कहां चला जाता है एक की तरफ ठीक है ए नम्मर आपका बिल्कुल सही होग और आ ये जो है इनमे से आपको पस्चिस्वर की बारे में बताना कि पस्चिस्वर की अंतरगत कौनसा वर्न आता है ये आपको बताना ठीक है तो आपने chain किया है दोस्तों बिकल्प नम्मर ए और ए नम्मर आपका बिल्कुल शाही है ठीक है पस्चिस्वर की अंतरगत आता होते हैं, यह आपको बताना है दोस्तों. तो कौशन से होते हैं? अपने पड़ा था कि दोस्तों बर्ग के प्रथम और दुतिये अक्शर होते हैं अगोस और बागी 3, 4, 5 जो वर्न होते हैं वो क्या कहलाते हैं? सघोस या फिर गोस है ना? पर पा और फा ये क्या है प्रिथम वर्ण और दुतिय वर्ण है ना पा वरगे के प्रिथम और दुतिय ये क्या कहलाएंगे दोस्तो अघोस कहलाएंगे अघोस ठीक है इसको याद रखेंगे अब आपसे अंगला कोस्चिन पूछा जाता है दोस्तो काब एंजन की विसाय में निमन मैसे कौनसा सही है काब एंजन की विसाय में बताईए अल्प प्राण、 अगोस इसपरस्ति, कंठ धवनी है और बताईए क्या-क्या होता है अल्प प्राण में अपन पढ़ते हैं 135 है ना, अल्प प्राण में 135 यानि कि पर्थम, स्रतीय और पंचम वर्ण होता है, अलप प्रान होता है, मह प्रानध दुथीय रोचतोर तो होते हैं, तो देखो का तो अलप प्रानः है, का अघोस भी है, क्योंकिches प्रथाम और दुथाम अघोस में तो तो ये नम्मर सही हो जाता है का के बारे में पूछा गया था तो यह आपका बिलकुँ सही है अब दोस्तों इसके बारे में और भी प्रस्णों को देखते हैं यहां पर आ जाओ अंगला कोश्चन आपसे पूचा जाता है कि हिंदी में अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है किस ध्वनी का सूचक है कि रहे आपके चार बिकल्ब अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है बताईए नहीं है स्वरी नहीं है बताना है तो किस ध्वनी का सूचक नहीं है इंग्या क या रा या फिर या तो अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक नहीं है ये आप से बताया दोस्तों आपने पढ़े होंगे कि बर्गे के पंचम जो अक्षर होते हैं यम गड़नम जो अपन पढ़ते हैं दोस्तों ये पंचम अक्षर के बारे में अपन देखते हैं कि अनुस्वर से संबंदित होते हैं और यहाँ पर नहीं है पूछा गया तो यह जो या है या यह नहीं है अनुस्वर का सूचक नहीं है या तो तर क्या हो जाता है आपका D नम को बताना है तो एक किस बर्गे के अंतरगत आता है सक आपने प्ढ़ा होगा चा छा जा जा यह न पढ़स है तो चा वरगे की अंतरगत आता है यह तोु तो चावर्गे आपने देखा कि ये चावर्गे का जो उच्चान स्तान है वो क्या है चावर्गे का तो अपने देखा था कि कावर्गे तो कंट से उच्चरित होता है फिर का के बाद आता है चावर्गे तो चावर्गे का इसे होता है तालू से तो यहां भी क्या हो जाएगा यहां भी बुली सर तालब होगा इसका उच्चानिस्तान तालु होगा तो आपका उod tar कहां चला जाता है एकी तरफ चला जाता है ये नमर आपका बिल्कु सही होगा अब अंगला और अको बताना है कि जिन ध्वनियों के सैंयोग से सब्दों का निर्माड होता है उन्हें क्या कहते हैं बताइए जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्माड होता है उन ध्वनियों को क्या कहते हैं बताइए ध्वनी पिर्ती ध्वनी वानी या फिर स्वनेम क्या कहा जाता है और आपने बिलकुल सही आंसर चैन किया है कि सर उन्हें कहा जाता है श्वनेम क्या कहा जाता है श्वनेम और आंसर आपका D-Number बिल्कुल सही हो जाता है D-Number सभी लोग कमेंट में जरूर बताएं वीडियो को सेर जरूर करें और Self-Study Classes का एप जरूर डाउनलोड करें ठीक है यहाँ पर दोस्तों आपके लिए कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित का पंजाब मास्टर के डर के लिए TGT PGT आदी सभी जिसमें हिंदी साहित पूछा जाता है अब यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों उड़ा उड़ा यह ध्वनियों के विसमें कौनसा कतन सुद्ध है सुद्ध कतन बताना है यह तालब ध्वनिया है यह मूर्धन उत्षिप्त ध्वनिया है इनका प्रियोग सब्द की आरंब मद तथा अंत में सरबत्र किया जाता है या फिर दौनों महाप्राण है अभी चार बिकल्प में से आपको चैन करने के लिए बोला गया कि ये जो ध्वनिया है इनके बिसाय में सुद्ध कतन कौनसा है तो आपने बिलकुल सही आंसर लगाया है कि सर ये मूर्धन उत्छिप्त ध्वनिया कहलाती है ये ना की द्रश्टी से सा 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 बेंजन किस प्रकार की माने जाती है ये जो सा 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 है ये बेंजन किस प्रकार की हैं दोस्तों अंतस्त हैं वर्थ से हैं तालब हैं या फिर उसमें बेंजन की अंतरगत आती हैं उच्चान की द्रश्टी से आपको बताना है एक क्वेस्टिन कई बा पर C की तरफ चला जाता है, जो बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है, अंगला कोश्चन निम्ण मैंसे कौन वर्न, अंतस्त नहीं है, अंतस्त कौन सा नहीं है, बताए, या, रा, हा, या फिर वा, अंतस्त कौन सा नहीं है, अंतस्त नहीं बताना, अंतस्त अपने पढ़े थे, कौन ला नहीं है लेकिन वा है तो यहां पर जो हा दिया है कि अंतस्त के अंतरगत नहीं आता और चला जाता है उत्तर किस तरफ बी की तरफ ठीक है वेरी गुड अंगला क्वेस्चन दोस्तो या रा ला वा बेंजनों को क्या कहते हैं यह भी क्वेस्चन आप से पूछ लिया गया और ऐसा पूछा भी जाता है कई बार तो बताईए क्या कहते हैं या रा ला और वा बेंजनों को क्या कहते हैं आसान क्वेस्चन सबसे बनना चाहिए एक क्वेस्चन हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों है ना तो यहां पर आपका बिलकुर शही है आंसर क्या है अंतस्त बे रूप उपियोक्त तथा ओचित तीनों ही है पूर्ण है ना परयाप्त या फिर अपन यहां पर देखते हैं यहां पर आपका दो बिकल्प और दिये हैं दो बिकल्प आपको यहां पर दिये हैं दोस्तों यह हैं बेतोका और समुचित है ना तो यहां पर तो आपका यह पूर्णी भी होता है इस प्रकार से ठीक है यह डी नमबर तो आपका बिलकुर सही हो जाएगा फिरंगले क्वेस्चन को अपने देखेंगे कि हिंदी वरनमाला में उसमें वेंजन कौन से हैं उसमें बताना है यह चार विकल्पें उसमें वेंजन हम पहले भी पढ़ चुके ह और यहां भी आपको बताना है कि उसमें वेंजन कौन से हैं तो आपने बिलकुर सही आंसर चैन किया है कि सर उसमें वेंजन की अगर बात करते हो तो यह जो सा और हा दिया है यह कहलाते हैं क्या उसमें वेंजन और यह नमबर आपका बिलकुर सही हो जाता यह नमबर ठीक है हिंदी के जिन वर्णों का उच्चार्ण करते समय केवल स्वास का प्रियोग किया जाए उन वर्णों को क्या कहते हैं बताईए उन वर्णों को क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है शगोस कहा जाता है अल्प प्राण कहा जाता है या फिर महा प्राण कहा जाता है तो आपका right answer बिलकुर शही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर उन्हें कहा जाता है अगोस क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है और अगोस जो होते हैं आपने देखा होगा बर्गे के प्रिथम और दुतिये बरगे के प्रतम और दुतिये वर्ण क्या होते हैं अगोस होते हैं और तीन चार और पाँच ये क्या होते हैं दोस्तों ये सघोस होते हैं बरगे के तीन चार पाँच ठीक है इनको अपन को याद रख लिना है और सघोस और अगोस हो गए अलपिप्रान कौन होते हैं एक तीन और 5 अल्पिप्रान और महाप्रान कोई से होते हैं, 2 और 4 बरगे के दुतिये और 4 तक्षर ठीक है, इनको याद रखेंगे, हिंदी में मूलते वर्णों की संक्या कितनी होती है, वर्णों की संक्या मूलते बतानी है, तो ये तो सभी को पता है, कई बार पूचा भी जाता है, तो उत्तर आपका यहाँ पर चला जाता है वावन हिंदी में मूलते वर्णों की संक्या होती है वावन जो कि स्थी नमबर आपका बिल्कुल शाही है ठीक है अंगला क्वेश्चन है हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संक्या कितनी है ये उत्तर आपको बताना है और सुरों की संक्या आपसे पूचा गया तो उत्तर चला जाता है ग्यारा की तरफ ठीक है ग्यारा और एच नमबर आपका बिल्कुल सही है और दोस्तों दो होते हैं कौन से हम और आहा अयोग बाहे कहलाते ठीक है यहाँ पर स्थी आपका सई है, हिंदी बारनमाला में बेंजनों की संख्या कितनी है, तो यह चार विकल्प हैं और बेंजनों की संख्या आपको बतानी है, तो कितनी माने जाती है, 32, 33, 34 या फिर 36, तो आसान सा question बेंजन पूछा गया, तो उत्तर हो जाता है क्या 33, 33 यानि स् अंत में आ आता है, उन्हें क्या कहा जाता है, अनुस्त्वर, अयोग बाह, अंतस्त या फिर अकारांत, क्या कहा जाता है, जिन सब्दों के अंत में आ आता है, और आपने चैन किया है, इसर जिन सब्दों के अंत में आ आता है, उन्हें कहा जाता है, क्या अकारांत, ठीक है और डी नमबर आपका अकारांत बिलकुल शही है जी नमबर ठीक है यह सरल क्वेस्चन है लेकिन पूछे भी जाते हैं दोस्तों इनको आपको बताना है अयोगबाह है अयोगबाह है बिसर्ग महाप्राण सन्युक्त बेंजन या फिर अलपप्राण तो अपनने पड़े थे क् कि जो अम होता है और जो अहा होता है यह क्या कहलाते है यह अयोगबाह कहलाते है तो इसको क्या बोलते है इसको बिसर्ग बोलते बिसर्ग तो यह बिसर्ग यहाँ पर दिया है तो यह क्या है अयोगबाह है यानि कि यह नमबर आपका बिलकुल शही है फिर अंगला क्वेस् और पस्चिस्वर अपनने पड़े थे तो पस्चिस्वर यहाँ पर आपसे पूचा गया तो पस्चिस्वर यह question कई बार आया है दोस्तों है ना तो पस्चिस्वर की अंतरगत आता है कौनसा आपका comment जल्दी से आना चाहिए और right answer चला जाता है बिकल्प नमर एक की तरह पस् इलाहबाद दित्त आप समझते होंगे अभी समझ जाएंगे और बिकल्प की अनुशार दित्त बेंजन का चैन करना है यह दो बिकल्प और है और आपका right answer एक question पूचा गया है दिल्ली दिल्ली में यसे दित्त बेंजन जो होते है आदा ला और लाया इस प्रकार से अगर दित्त बेंजन आते हैं तो इनको क्या कहा जाता है दित्त कहा जाता है दित्त यह question आता है कई बार और जिन्होंने नहीं पढ़ा होता तो बोलते ही यह क्या वालाय पूच ली गई यह क्या पूचा गया दित्त बेंजन तो आज तक नहीं पड़े है ना इसलिए तैयार रह अहा, तो अयोग बाह वर्न पूचा गया और पहले भी अपन पढ़ चुके हैं, तो अम और अहा, ये क्या होते हैं, अयोग बाह होते हैं, ठीक है, कौनसा अमानक वर्न है, मानक नहीं पूचा गया, अमानक पूचा गया यहां पर, अमानक वर्न पूचा गया, तो अमानक जो वर्न माना जाता है दोस्तों एक ज्जा जो है ज्जा ये क्या माना जाता है अमानक वर्न माना जाता है और उत्तर चला जाता है आपका C की तरफ, च्री नंबर आपका सही है, निम्न मैंसे कौन सा घोस वर्ण है, और घोस वर्ण की बारे में तो अपन ने पढ़ाई है, घोस यानि की सघोस, सघोस को ही घोस कहा जाता है, तो अपन ने देखा था कि बर्ग का प्रतम और दुती एक्छर अघोस, और 3-4-5 सघोस, के लिएर, अब यहाँ पर आपसे घोस पूचा गया, यानि की सघोस पूचा गया, तो 3-4-5, तो अपन देखते हैं दोस्तों, कि जो मा है, ये क्या है, पंचम बर्ण है, पंचम बर्ण है की नहीं, बिलकुल है, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, ये घोस या सघोस के अंतर गताते हैं, और ये जो मा है, ये पंचम बर्ण है, ठीक है, तो पंचम बर्ण काई की अंतर गताएगा, ये वो लिसर घोस, या फिर सघोस के अंतर गताएगा, ठीक है, अपर ब्रेंज के कितने प्रकार होते हैं, अपर ब्रेंज के बताना है दोस्तों, तो इस प्रकार से आ रवडिया किस परकार की बेनजन माने जाती बताए शन्यूक्त अंटेस्थ उस्ह पर सन्धी शन्यूक्त lutka और जा जाती है यह दोस्तो योग से बनाए जाते है अन्यी वरनो की योग से बनाए तो आपको पता होने चाहिए जो ए आई हैं इनका उच्चान स्थान है दोस्तों क्या है बताईए कमेंट में सभी लोग बिल्कुल सही बहुत वड़ी आंसर बताया है कि A और I क्या है कंट तालू क्या होते हैं कंट तालू होते हैं और बिकल्प नमबर D की तरफ आपका उत्तर चला जाता है ठीक है अगोस वरन कौन सा है वरन माला में यह तो करना है तो यहां पर आपका दोस्तों सा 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 जो आते हैं यह भी अगोस के अंतरगत ही आते हैं ठीक है अपने दोस्तों वरन के प्रतम और दुतिये तो पड़े ही थे लेकिन सा सा जो वाले होते हैं यह भी काई के अंतरगत आते हैं अगोस के अंतरगत तो आपका उत्तर च अल्पे प्राण एक तीन पाँच यानि कि बर्गे के एक तीन पाँच वरन होते हैं बाकी महाप्राण दो और चार वरन होते हैं ठीक है तो अल्पे प्राण बरन कौन से होते हैं यह आपको यहां पर बताना है तो बर्गे का प्रथम और त्रतिय वरन अल्पे प्राण होता है तो प्रतम में का और गा क्या होता है तरती है तो ये b नमर आपका क्या हो जाएगा ये अलपप्रान वर्ण कहलाएंगे तो भी आपका राइट अंसर बिलकोट शही हो जाएगा ना इनमें किस प्राकर्ट अपभरंस से हुआ, किस से हुआ, चार बिकल्प आपके सामने हैं, मागदी, पैसाची, स्वारसेनी और अर्ध मागदी, तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि ये जो ब्रजभासा है, ये ब्रजभासा बताना है किस के अंतरगत आती है, तो आपने देखा सर, कानों के खड़ी बुंदेली, ब्रजभान हरी के पासे, एक अपन ने कोड पड़ा था, तो बोले सर, ब्रज जो आती है, ये पश्च्चमी हिंदी के अंतरगत आती है, तो पश्चमी हिंदी उपभासा का जो उदै हुआ है, वो स्वर्स हैनी, आप ब खेतर है, आगरा किस बॉली का खेतर है, दो सेकंड आपको दिये जाते हैं, आपने पड़ाओगा उत्तर प्रदेश का आगरा, है ना, चार बिकलप हैं, ये से कई बार कॉस्चिन पूछे जाते हैं, तो चार मेंसे आपको चैन करना है, कि आगरा में कौनसी बॉली बॉली कमेंट में लिखिएगा जल्दी से दो सेकंड में और सात्यों आपके दो सेकंड होते हैं पूरे और आपने बिलकुल सही आंसर बताया बोलिस्तर आगरा की बात करोगे तो ये ब्रजभासा का छेतर है और ब्रजभासा पस्चमी हिंदी से दोस्तों निकलती है इसको भी आपक कौन सी लिपी नहीं है कौन सी लिपी नहीं है अर्भी गुरु मुखी देवनागरी या अंग्रेजी बताइए कौन सी लिपी नहीं है इनमें से तो अपने अर्भी लिपी पड़ी है गुरु मुखी लिपी भी पड़ी है देवनागरी लिपी भी पड़ी है कौन सी लिपी न नहीं है, यह तो एक भहासा है, हैना, तो तर कहाँ चला जाता आपका, D की तरफ, हैंग्च जी आपका बिलकुश सही हो जाता है, ठीक है, फिर अंगला कॉस्चेन आपके लिए दिया गया है, अंगला कॉस्चेन है आपके लिए दोस्तों, कि किस बोली का बिहारी हिंदी से सम मंद है अपनने पड़ा था दोस्तों कि जो बिहारी हिंदी का उदे हुआ था वो मागदी अपष्रेंश से हुआ था हैं ना मगद के बिहारी का बंगला ओरा असमिया मैं हैं तो बिहारी दोस्तो उडिया असम्या ये सब इकाई के अंतरगात आती हैं मागदी अपभरंच से इनका ओदय हुआ ठीक है अब आप से पूछा गया कि बिहारी हिंदी से किसका संबंद नहीं है पूछा है नहीं है पूछा है तो नहीं है कौन सा नहीं है पुलिसर भोजपुरी का है मगह मैथली का भी है नहीं है तो किसका नहीं है अब दीका किस से है तो इसका उत्तर हो जाएगा अब दीका है पूरवी हिंदी से ठीक है बर रहे है आप से Question very good बहुत बड़ीया अंगला question है मग ही किस प्रदेश की बोली है मग ही बताना किस प्रदेश की अपने यहाँ पर पढ़ा था कि जो मग ही है ये बिहारी हिंदी की बोली है मैतली है ये भी बिहारी हिंदी की है पस्चमी भोजपुरी ये भी बिहारी हिंदी के अंतरगत आती है अब आपसे पूछा गया कि मग ही किस प्रदेश की बोली है तो जबाबे के पुलिसर ये बिहार की है मग ही कहां की है बिहार की है तो बी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाता है पूचा गया है क्वेस्चन फिर अंगला क्वेस्चन यहाँ पर कि सिंधी भासा का विकास अपवरंस की किस बोली से माना जा जल्दी से कमेंट में लिखिएगा और यह रहे आपके दोस्तों चार बिकल्प कौन कौन से सबसे पहला बिकल्प है आपका ब्राचड दूसरा बिकल्प आपका है दोस्तों पैसाची तीसरा मागदी और चौता है दोस्तों अर्ध मागदी तो यह बताना है आपका कि जो पंजाबी और लहंदा पड़ाता काई से पैसाची से लेकिन सिंधी की बात आती है तो सिंधी में आपका उत्तर चला जाता है ब्राचल ब्राचल आपका बिल्कुल सही हो जाएगा सिंधी भासा का विकास जो हुआ है वो ब्राचल अपरणस से माना जाता है यानि ये नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा अपरंस ठीक है यहाँ पर पैसा प्रदेश समिल लादू या पेर चोटा नांगपुर का पठार बताएए जल्दी मुंड़ा भासा का छेत्र कौन शा है इसका उत्तर आपको बताना हमने कई यह चेत्र पढ़े है पूचा जाता है कि जहां सी जालौन हमीरपुर में कौनसी बोली बोली जाती है ऐसे question कई बार आते हैं दोस्तों तोड़ा सा आपको अभ्यास करने की जुरत है जालौन हमीरपुर में कौनसी बोली प्रचले थे बुंदेली कन्नोजी ब्रजभासा या फिर मालवी बताईए शबी का कमेंट आने चाहिए क बुंदेली का उदय हुआ पस्चमी हिंदी से और पस्चमी हिंदी का उदय हुआ किस से स्वरसेनी अपरणस से ठीक है तो यह बुंदेली याद रखेना जहां सी जालौन हमीरपुर का जो छेत्र है यहाँ पर बुंदेली बोली बोली जाती है ठीक है अंगला question आपको बता है आपके लिए बोजपुरी बोली इत्की उत्पत्ती जो हुई है वो किस से हुई है इसके पहले हमने देखा था कि सर बोजपुरी मगही और मैतली के बिहारी हिंदी के अंतरगत आती है और बिहारी हिंदी का जो उदय हुआ है वो हुआ है किस से मागदी अपरणस ते बंगला उड़ा असमिया में तो दोस्तो बिहारी बंगला उड़िया और असमिया के मागदी अबरंस से इनका उदय होता है तो भोजपुरी बोली का उदय कौन सी अबरंस से होगा मागदी अबरंस से यानि कि उत्तर बी की तरफ चला जाता है वड़िया प्रश्न है अंगला दोस्तो पंजाबी लहंगा लेना है तो पैसा चाहिए पंजाबी लहंगा लेना है तो क्या चाहिए पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए तो पैसा चाहिए से बनेगा पैसा ची और क्या लेना है पंजाबी लहंगा लेना है तो यहाँ पर हो जाएगा आपका पंजाबी और प्रश्न किरमा के ग्यारा सभी लोग वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों जिन भी सात्यों को कोर्स में एड़ीसर लेना है 25 तारीक तक आप एड़ीसर ले सकते हैं और पढ़ सकते हैं मगी बताना किस प्रभासा की बोली है तो यह मगी आसान है और अपने पढ़ा भी है इसके पहले क्या पढ़ा है मगी ही है ना भोजपूरी और मैतली पुरिसर यह जो है यह बिहारी हिंदी की उपभासा मानी जाती है कौनसी मगी ही तो तरह आपका कहा चला जाता है बिकल्प नमबर डी की तरह बहुत बढ़िया सभी लोगों ने बिलकुश रही आंसर है दोस्तों गयल भायल आदी किस बोली की तरह की किरियां है यह बताइए गयल भायल तो बताइए किस बोली से सम्मंदित हैं बोजपूरी भूत कालेक अबदी बरतमान कालेक ब्रजभासा भूत कालेक या पर बुंदेडी भविस्तिकालेक गयल भायल यह जो सब्द आते है दोस्तों कि बताईए किस बोली से सम्मंदित माने जाते हैं अगर आपने थोड़ा सा अनुभाव किया होगा भोजपुरी फिल्मों को देखा होगा तो गयल और भयल ये भोजपुरी दोस्तों भूत कालिक ये गयल आदी गयल भयल ये भोजपुरी भूत कालिक से सम्मंदित म अपने पड़ाता पस्जमी हिंदी की बोलियों को कानो के खड़ी बुंदेली ब्रज्भान हरी के पास कानो से बनाता कन्योंजी, खड़ी बोली को क्या कहा जाता है आपने उत्तर बता दिया, बोली से था कौरबी में टिक कर दो, मैंने कौरबी लगा दिया और उत्तर dei ahi hoay बहुत बढ़िया, सबी लोगों ने बिलकुँ सही आंसर बताए हैं, फिर अंगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, अदो लिखित मैंसे एक भोजपुरी का छेतर नहीं है, तो कौन सा नहीं है, बोजपुरी का छेतर नहीं है, बताना है, देबरिया, इलाहवाद, मिर फेजापुर या फिर बलिया, भोजपुरी का छेतर कौन सा नहीं है, फ्रश्न की रमाग चौदा में, और यहां पर बताना है, कि भोजपुरी का छेतर नहीं है, तो उत्तर हो जाएगा, दोस्तों, आपने उत्तर चैन किया है, इलाहवाद, ये भोजपुरी का छेतर नहीं ब्रजभासा या फिर अबदी फ्यजाबाज जनपद में बोली जाने बाली बोली कौनसी है तो आपको ये जो दोस्तो अलग-अलग बोलियों के छित्र है वो भी आपको पता होनी चाहिए उनको भी हमें पढ़ना है फ्यजाबाज जनपद में जो बोली बोली जाती है वो बो बही अब्दी है जिसमें दोस्तों रामचरितमानस लिखा गया है ना ये बही अब्दी है जिसमें पदमाबत लिखा गया ये बही अब्दी है दोस्तों जो पूर्वी हिंदी से जिसका बेकास होता है निम्ण वैसे कौनसी भासा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है ये भी नहीं लिखी जाती शिन्धी ये भी नहीं लिखी जाती तो कौनसी लिखी जाती है देवनांगरी लिपी में जो लिखी जाती है वो लिखी जाती है मराथी कौनसी मराथी most important question वडिया प्रशने और अंगला question आपकी स्क्रीन पर आधुनिक भारतिय भासाओं का बिकास किस भासा से हुआ है प्रशने किरमांग 17 आधुनिक भारतिय भासाओं का बिकास किस भासा से हुआ है तो यहाँ पर अपनने कई बार पड़ा है कि सर जो आधुनिक भारतिय भासाओं हैं इनका जो बिकास हुआ है वो सीधा सीधा भारतिय भासाओं का माना जाता है तो अप भरंश से हुआ है अप भरंश के अनेक भेदों से स्वार से नहीं मान लो माग दी मान लो अर्द माग दी मान लो है ना तो कुल मिला के हम कह सकते है कि अप ब्रेजबुली नाम से जानी जाती है तो कौनसी ब्रेजबुली नाम से ब्रेजबुली नाम से जानी जाती है तो कौनसी ब्रेजबुली नाम से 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 ब्र थारा का उत्तर जो चैन किया है वो किया है पुरानी बंगला और आपका उत्तर चैन सही हो जाता है पुरानी बंगला राइट अंसर हो जाता है डी नमबर विलको राइट अंसर इनमें बिहारी हिंदी का रूप नहीं है तो कौंसर नहीं है प्रश्निकरमांग कुन्नीस भासा को बहुत अच्छे से पढ़ना है बोलियों को बहुत अच्छे से पढ़ना है दोस्तों एक मैंने बढ़िया ट्रिक से भी वीडियो बनाया है बोलियों का और भासा का सर्च कर लेना यूटूब में हैना बढ़िया मज़ा आएगा आपको बोलियों और भासाओं के छेत्र question गलत नहीं होंगे और बिहारी हिंदी का रूप नहीं हैतना अम अदी नहीं है कि अब दी तो पूर्वी हिंदी की है और पूर्वी हिंदी के ँत तीन वोलियां आती नहीं असमार। बगेली और 36 गड़ी ठीक है बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप है तो क्या है बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप अबदी ब्रजभासा देवनांगरी या फिर स्वरास्ट्री प्रश्ण क्रमाग 20 और प्रश्ण भी आपका बहुत बढ़िया बरतमान हिंदी का प्रचलित रूप माना जाता है दोस्तों वो खड़ी बोली माना जाता है खड़ी बोली ये बरतमान हिंदी का प्रचलेत रूप है ठीक है तो यहाँ पर उत्तर आपका खड़ी बोली होना चाहिए ठीक है बरतमान हिंदी का प्रचलेत रूप ठीक है यहाँ पर देख लेते हैं अंगला क ठीक है अब आपसे पूछा गया कि भारोपिये परिवार की कौनसी भासा नहीं है तो आपको उत्तर चैन करना है मराटी भारोपिये की है गुजराती भारोपिये भासा परिवार की है हिंदी भी है तो कौनसी नहीं है पुलिसर मलयालम की दिर्बिन भासा परिवार से संबंद और study material बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलती है ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहला आज का जो प्रशन है कि रास्ट की भाव भावाचक संग्या है तो रास्ट की भावाचक संग्या बतानी है क्या बनेगी रास्ट की रास्ट यह बनेगी रास्ट यह ता बनेगी रास भाववाचक संग्या बनाने के लिए और आप यहाँ पर बिल्कुत सही आंसर बता देते हो कि सर राष्ट की अगर भाववाचक संग्या कभी पूछी जाएगी तो हम राष्टियता लगाएंगे क्या लगाएंगे राष्टियता जो बिल्कुत सही आपने बताया कि राष्ट कि राष्ट सब्द की भाव आचक संग्या होती है राष्टिये था है ना और राष्टिये सब्द ब्याकर से बिसेशन होता है क्या होता है बिसेशन होता है जिससे राष्टिये पृतीक सम्मान राष्टिये गान इत्यादी ए ठीक है अब आपको बताना है कि लिखना किरिया स यह आपको चेन करना है उत्तर आपको क्या हो जाएगा इसको छोड़ दो फिर फिलाल इसको छोड़ दो एक गलत प्रस्ण हो गया नेक्स्ट बताना एक सभी मनुस बचपन में मीठी खटी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं बाक में संग्या का प्रियोग हुआ है तो कौन सा हुआ है दो बारा, चार बार, पांच बार या पिर छे बार है ना सभी मनुस बचपन में मीठी, खटी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं इस बाक में संग्या का प्रियोग कितनी बार हुआ है कितनी बार हुआ है माई, युअन, येंड, वणली सभी मनुस बचपन में मीठी, खटी और ठंडी खाद बस्तू पसंद करते हैं इसमें संग्या सब्द का प्रियोग हुआ है, वो कितनी बार हुआ है पांच बार, देखो कैसे, किसी ब्यक्ती बस्तू इस्थान आधी नाम के गुण को क्या कहते हैं धर्म स्वाव का बहुत कराने वाले को संग्या कहते हैं और उप्रोक्त बाक में संग्या का जो प्रियोग हुआ है, वो कितनी बार हुआ है पांच बार हुआ है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखने नहीं है है ना, तो कितनी बार हुआ है दोस्तों यहाँ पर पांच बार, ठीक है इसको भी आपको याद रखने नहीं अंगला यहाँ पर देखो समू बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या है बेरि गोड, अन्नु जी समू बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या है नीम, कुंज, आम या फिर पीपल तो आपको चैन करना है जल्दी से करो समू बाचक संग्या का बेंजक सब्द क्या होता है नीम होता है आम, पीपल, कुंज, समू बाचक संग्या का बेंजक सब्द बताना है तो बुलिसर ना नीम होता है, ना आम होता है, ना पीपल होता है, होता है क्या कुंज, क्या होता है कुंज, कुंज समूव बाचक संग्या का बेंजक सब्द है, जो संग्या सब्द किसी समूः या समुदाय का बूत कराते हैं, बहाँ पर कौन सा होता है, कौन सा होता है, समू बाचक संग्या होता है ठीक है तो संग्या की रूप रचना की आधार है तो कौन-कौन सी आधार संग्या की रूप रचना की आधार क्या है लिंग और बचन लिंग और कारक बचन और कारक लिंग बचन और कारक तो संग्या की रूप रचना की आधार क्या मान जाते हैं यह प संग्या की रूप रचना रूप रचना की जो आधार माने जाते हैं वो आधार माने जाते हैं दोस्तों कौन से लिंग बचन और कारक ठीक है डी नमर संग्या की रूप रचना की आधार माने जाते हैं लिंग बचन और कारक अता है उत्तर डी नमर लिंग बचन कारक आपका ब है राम में कौन सी संग्या है यह हमें चैन करनी है यहां पर कौन सी संग्या है राम में सबी लोग चैन करेंगे कि राम में कौन सी संग्या है और यहाँ पर आपका बिल्कुश सही आंसर जो हो जाएगा बोल इससर राम की बात करते हो तो राम में जो संग्या है वो कौन सी है इसमें से बी कैसे हो जाएगा सुष्टा जी प्रस्ण किरमाग 6 में बताना था तो अधिकांस लोगों ने बी बता दिया कुछ लोग डी बता रहे हैं है ना तो यहाँ पर देखो ना तो जाती बाचक है ना भाव बाचक है ना द्रब बाचक है राम तो क्या है अकेला है यानि यह ब्य जाती बाचक नहीं है राम ब्यक्ती बाचक है क्या है राम जब हम बोलते हैं तो किसी एक ब्यक्ती का बोध होता है ठीक है और जब हम मनुस्त बोलते हैं मनुस्त तो मनुस्त बोलते हैं तो संपूर्ण मनुस्त जाती का बोध होता है तो मनुस्त जाती बाचक होगा लेकर राम व्यक्ति बाचक होता, इसलिए उत्तर आपका D-Number बिलकुस होगा है ना, इस प्रकार से जाती बाचक, व्यक्ति बाचक, भाव बाचक की सारी संग्याई आपको पता होनी चाहिए समूह बाचक, फिर आपको बताना है कि किसी गुर्ण दसा, स्वभाव या कारका बूत क और ब्रशनि क्रमानक सात में बताना है कपिल जी रानी जी, लोकंद्र जी सात में बताया कि किसी गुर्ण दसा, स्वभाव या कार का बूत करवाते हैं उन्हें कहा जाता है दोस्तों क्या भाव बाचक संग्या बिलकुल सही बताया लोकंद्र जी भाव बाचक संग्या इसका सी नमबर बिलकुल सही बताया बहुत बढ़िया है ना मुस्कान जी किसी प्राणी बस्तू इस्थान भावादी का नाम ही उसकी संग्या कही जाती है संग्या के तीन भेद ह होते हैं वैसे ब्यक्ति बाचक जाती बाचक और भाव बाचक है ना और आपने कितने पड़े हैं कितने पड़े हैं समूह बाचक भी आपने पड़ा है है ना और कौन सा पड़ा है कौन सा पड़ा जल्दी से बताओ ब्यक्ति बाचक भाव बाचक जाती बाचक शमूह बाचक और एक आपको ही बताना है द्रब्ब बाचक है ना ये आपने पड़े होंगे तो प्रश्ण में दिये सब्द भावबाचक संग्या के उधारन है किसी भावगुण दसा आदी का ज्यान कराने वाले सब्द भावबाचक संग्या होते है जैसे क्रोध क्रोध क्या है योवन भाव बाचक है कालिमा ये भी भाव बाचक है ठीक है अब आपको बताना कि जिस संग्या में केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो वो क्या कहलाती है केवल एक ही व्यक्ति का बोध हो वो कौन सी संग्या कहलाती है ये आपको बताना है जाती बाचक संग्या व्यक्ति बाच भाव बाचक या फिर द्रब बाचक संग्या यानि कि प्रश्ण किर्मांक आठ का उत्तर आपको बताना है और आठ में आपका बोले सर जिसमें केवल एक व्यक्ति का बोध हो रहा वो ब्यक्ति बाचक संग्या कही जाएगी जो अधिकांस लोगों ने बिल्कुँ सही बताया यहाँ पर देखो एक व्यक्ति या एक व्यक्ति का बोध कराने वाले सब्द को व्यक्ति बाचक संग्या कहती है ठीक है जैसे बात करें राम करश्ण सूर आगरा ये काई के उधारन हैं ब्यक्ति बाचक संग्या के उधारण है आगरा केवल एक सहर है सूर केवल एक आपको पता है है ना और आपको क्रश्ण और राम है ना ये पता है जबकि ब्यक्तियों या बस्तुयों की जाती का बोद कराने वाले सब्द जाती बाचक संग्या कहलाते हैं जबकि जाती का पूरा बोध होरा लड़की, तो लड़की जाती का पूरा बोध होरा पूरी लड़कियों का है ना बाल, योवा है ना ये दोस्तों आपको याद रख रहे ना है जिन सब्दों से ब्यक्ति या बस्तू के गुड़ों का बोध होता है उन्हें भावाचक संग्या कहते जिन सब्दों में से ब्यक्ति या बस्तू के गुड़ों का बोध हो रहा है उन्हें भावाचक संग्या कहते जैसे प्रे बाचक संग्या कहते हैं, जैसे सोना, चांदी, पीतल और लोहा है ना एक क्या है, दरब हैं, तो ये द्डरब बाचक संग्या कहलाईगी, ठीक है, ये भी याद रख लेना है, और द्रब्य बाचक संग्या यहाँ पर आपको चेहन करना है और जब संग्या का अपना पूरा टॉपक हो जाएगा तो संग्या आपको समझ में आ जाएगी पूरी की ब्यक्ति बाचक क्या है जाती बाचक क्या है और यहाँ पर पूरी बस्तूओं ब्यक्तियों या बस्तूओं क पूरी जाती का बोध होता है उसे जाती बाचक संग्या कहते हैं जैसे मनुस्त लड़का लड़की बाल ये सारी जाती बाचक संग्या के उधारन हो जाएंगे ये तो आपको पताई है फिलाल संग्या के भेद आपको बताना है संग्या के भेद कितने होते हैं दोस्तों संग्या के जो भेद होते हैं एक तो होती है ब्यक्ति बाचक दूसरी जाती बाचक तीसरी भाव बाचक चोती समू बाचक और पांच भी जो होती है वो होती है द्रब बाचक तो आपको टिक करना है जो संग्या के भेद होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं पांच प्रकार क आपको यहाँ पटिक करना है ठीक है और इस जेल प्रहरी डिसमबर 2015 और पुलिस कॉंस्टेबल और प्लाटून कमांडर में एक कॉस्चन पूचा गया है है ना संग्या सब्द का अर्थ है नाम किसी प्राणी बस्तु इस्तान भाव के नाम को संग्या कहते हैं संग्या पांच प्रकार की होती है दोस्तो इसको आप लोगों को याद रख लेना है ठीक है हाँ में तीन प्रकार की उसके अंदर फिर दो और आ जाते हैं तो टोटल पांच प्रकार की मानी जाती है दूद पानी स्वना चांदी में संग्या है तो कौनसी है दूद पानी है ना तो बताना ह आपको उत्तर क्या होगा प्रश्न किरमांग के ग्यारा में हमें बताना है कि दूद पानी स्वना चांदी में संग्या है तो क्या है रानी जी कांती उई के गीता रानी जी प्रश्न किरमांग के ग्यारा दूद पानी स्वना चांदी में कौनसी संग्या है द्रब बाचक संग भाव बाचक संग्या, समुदाय बाचक या फिर जाती बाचक संग्या, तब आपका बिलकुत सही आंसर क्या हो जाएगा, आपका बिलकुत सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, उत्तर होगा क्या, विकल्प नम्मर आ, यानि द्रब बाचक संग्या, द्रब बाचक आपका यहां पर हम बात करें कि गुच्छा, पुंज, धेर, स्रंकला सब्दों में कौनसी संग्या होगी, जैसे आप बोलते केले का गुच्छा, है ना, पुंज देहते, पुंज का धेर होता धेर, तो यह काई की संग्या होती है, यह आपको बताना है, प्रस्निक्रमां के बारा में, भाव बाचक संग्या, गुण बाचक संग्या, समूव बाचक संग्या, ब्यक्ती बाचक संग्या, यह आपका बिलकुल सही आंसर, यहां पर आपको चैन करना है, आसुतोस जी, है ना, उत्तर हो जाएगा, सा नंबर, यानि समूव बाचक संग् तीन बजे आपकी हिंदी की किलास हो रही है बहुत सारे लोग जो गोल थे पड़ाई नहीं कर रहे थे वो या थाबत ध्यान रखें तीन बजे आपकी किलास हो रही है चार बच के विज्ञान पिक की किलास हो रही है रात में ग्यारा बजे जीके की किलास होती है ठीक है तो ग भाव का, दसा का, धर्म का या फिर गुण का बोध होता है, उसे क्या कहते हैं, ऐसे ही संग्या के कोस्चन आते हैं, सरल कोस्चन यह आप से बन जाएंगे, एक बार आपको पढ़ना ही है, और यहां पर आपने अभी पढ़ाता कि अगर दसा, भाव, धर्म, गुणा आदी का अगर बोध हो रहा है, तो बहां पर आपकी संग्या हो जाएगी, भाव बाचक संग्या, यानि आनम्मर जो है, वो बिलकुल सही हो जाएगा, ठीक है, अमर जीत जी, जिस संग्या सब्दे से पदार्तों की अबस्ता, गुण दोस्धर्म आदी का बोध हो, उसे भाव बाच मिठास, बचपन, चड़ाई, ठकाबट आदी, जबकि जिन संग्या सब्दों से ब्यक्ति बस्तु आदी के समू का बोध हो, उन्हें द्रब बाचक कहते हैं, घी, तेल, स्वना आदी, ये द्रब बाचक होंगे, जब तक आपको चौदा का उत्तर बता देना है, चौदा का के लिख करना है, अभी आप बैच पर के लिख कर रहे होंगे, इनमें से कौन सा समू बाचक संग्या है, शौना है, भीड है, अजायब घर है, या पिर हार है, और चौदा का आपका बिलकुष सही आंत्र होगा, भीड, भीड क्या है दोस्तों, इस समू बाचक संग्या की, उधार नमाना जाएगा, बिलको सही आंतर बताया है, है ना समूव बाचक की देखें कि जिन सब्दों से बस्तूं या प्राणियों के समूव का बोध होता है, उन्हें समूव बाचक संग्या कहते हैं, जैसे सैनिकों के समूव को सैना और मनुस्थ के समूव को भीड कहते हैं जबकि जिस सब्द से किसी ठोस या द्रब पदार्त का होद हो, उसे द्रब बाचक संग्या कहते हैं, यह आपको याद रख लिए ना, फिर दोस्तों अंगला कोश्चन हम यहाँ पर पढ़ते हैं, कि कौन सा सब्द पदार्त बाचक संग्या है, यह बताना है आपको, पदा होनी चाहिए कि पदार्त बाचक यानि कि द्रब बाचक है ना, ओ द्रब बाचक संग्या कौन सी है, यह यहाँ पर चैन करना है, चार हैं, शोना विश्वास, प्रसंसा या फिर जंडा, तो आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, सोना, सोना यानि कि आ बताना है, 16 का सेनक कौनसी संग्या है ...... सबी लोग im pap download करेंगे play-store से और बहाufen को इस टोर पर करना है .. दोस्तों indy ब्याकरणचंगा भी कोर्स, सारे कोर्स कंप्रीट.. बहाएं पर booster को यानि कि आपका उत्तर हो जाएगा क्या सैनिक बताना है स्वरी सैनिक बताना है तो सैनिक जो होगा वो बताओ कौण सी ओजाएगी यहाँ पर सेनिक सी नमबर अब यहाँ पर कन्फ्यूज नहीं हो ना देखो सेनिक मतला हो जाएगा जाती बाचक लेकिन अगर सेना की बात हो तो सेना क्या हो जाएगा सेना क्या हो जाएगा समूह बाचक सेना शमूह बाचक और सेनिक जो होगा सेनक क्या है जाती बाचक है ना सेनक पूरे सेनक जाती की बूत करवा रहा है है ना जब की जो सेना है वो समुह बाचक हो जाएगी इस प्रकार से कन्प्यूज नहीं होना सेनक जाती बाचक सेना समुह बाचक ठीक है यह याद रखेंगे अब यहाँ पर जाती बाचक संध्या संग्या को चुणना है हमें जाती बाचक संग्या को चुनना है हेमालाय सोणा नदी या फिर सभाः दोस्तों आप जेल प्रहरी की कर रहे हैं या फिर MPP POLIS की कर रहे हैं या MPSI की कर रहे हैं हिंदी आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है जेल प्रहरी बालों की एकजाम की अभी जो डेट है वो 20-29 नवंबर ही है इसलिए अच्छे से पढ़ाई करें और यहां पर जाती बाचक संग्या पूचा गया तो जाती बाचक संग्या आपने सही चेन कि क्या है आरबाए है ना क्या हो जाएगा आकास जी नदी नदी यानि कि सारी नदिया और अगर मैं कह देता गंगा तो गंगा में आपका क्या हो जाएगा ब्यक्ती बाचक संग्या और नदी में पूरी नदिया आ गई चाहे वो गंगा हो नर्वदा हो चाहे कोई भी हो ठीक ये आपको याद रख लेना है, सभी लोग याद रखेंगे है ना, और दिये गए बिकल्पों मैंसे नदी जाती बाचक संग्या है, जिस सब्दे से किसी एक समू है, या हम बोलते ना कि हमारे देश के सैनेक, हमारे देश के सैनेक बाडर पर तैनात हैं, तो सैनेक जब आप न तो सेनेक मतलब होता है जाती बाचक और सेना मतलब होता है समुह बाचक इस प्रकार से याद रख रहे ना है बहे कारक जो संग्या या सरबनाम से किसी संग्या का वो दिस्तापित करता है बहे क्या कहलाता है बहे कारक जो संग्या या सरबनाम से किसी संग्या का संग्या का एप में जल्द ही material आ जाएगा, है ना, तो आपको बताना बहे कारक अभी दो दिन तो हुए एप को पबिलिस किये, material में थोड़ा सा टाइम लगेगा, है ना, तो बहे कारक जो संग्या सरवनाम से किसी संग्या का संबन्द स्थाफित करता है, बहे क्या कहलाता है, प्रश्न क संबंद कारक सी नमबर सब्द के जिस रूप से किसी एक बस्तू का दूसरी बस्तू किस से शंबंद प्रगट हो अत्वा जो संग्या या सर्वनाम में किसी संग्या का संबंद स्थापित करता है वह संबंद कारक कहलाता है निम्न में संग्या का उधारन नहीं है तो कौनसा न मानव या फिर पटना, तो संग्या का उधारन कौन सा नहीं है, बोली सर सुंद्री तो है, मानव भी है, पटना भी है, लेकिन क्या नहीं है, वह काई का है, सर्वनाम का, है ना, संग्या के इस्तान पर जो सब्द प्रियोग होते हैं, वो सर्वनाम कहलाते हैं, तो वह क्या है, सर्वनाम ये संग्या नहीं है है ना तो B-Number आपका सही हो जाएगा B-Number वह है ना मानव तो जाती बाचक संग्या है ये भी याद रखना और निम्न में बह संग्या का उधारन नहीं है किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान के नाम को संग्या कहते हैं बह तो क्या है सर्वनाम का उधारन है है ना संग्या के इस्तान पर प्रियोग किये जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं ये भी आपको बताना है अब यहाँ पर बताएंगे कि आज भी भारत में सर्वन कुमार पैदा होते हैं बाक्त में रिखान के सब्द में संग्या बताना है जेल प्राइवी का एक्जाम अभी आपका 20 से 29 नवंबर इसलिए तो बोरह पड़ाई आप कर रहे हो क्योंकि आप लोगों ने तो छोड़ी दिया कि अब एक्जाम पतानी कब होगा 20 से अब्यापम की साइट पर जाके देख लो अभी भी 20 तारीक यानि की इसी महीने की 20 तारीक से लेकर 29 तारीक तक एक्जाम की डेट है ठीक है और यहाँ पर आपको चैन करना है कि आज भी भारत में सरवन कुमार पैदा होते हैं बाक में रेकान के सब्द में संग्या है तो यहाँ पर आपने सिर्मन नाम देख लिया तो सा लगा दिया है ना सी के जी पंकर जी बिलको सही बताया आपने है ना बाकी लोगोंने बी लगा दिया अधिकांस लोग सी ही लगा रहा है सौनम पांडे जी बी बिलको सही है है ना अब आपको देखो कि जो सी बाले है वो ज और सभी ने सी लगाया यहां पर उत्तर आपका बी है सातियो मुस्कान जी क्योंकि बाक के रेखान के सब्द में जाती बाचक संग्या है जिस संग्या सब्द में उसकी संपूर जाती का बोध हो उसे जाती बाचक संग्या कहते हैं यहां पर आपको बताना कि आज भी भारत मे शिरबन कुमार पैदा होते हैं शिरबन कुमार मतलब ऐसे ब्यक्ति पैदा होते हैं जो अपने बाप की मतारी की सेबा करते हैं तो किसी एक ब्यक्ति की बात नहीं हुई यहाँ पर एक जाती की बात हो गई है कि यहीं से बहुत सारे सिर्वनकुमार पैदा होती है तो इसको नाम आगया सिर्वनकुमार तो इससे मतलब यह नहीं होता कि आप व्यक्ति बाचक लगा दो प्रस्ण के पूरे बाख को भी आपको पढ़ना है जिससे क्या अर्थ निकल रहा है है ना यही प्रस्ण गलत होते हैं अनन्त यादव जी और बाबुलाल जी अब यहां पर प्रती बर्स नदी में बाढ़ आ जाती है प्रती बर्स नदी में बाढ़ आ जाती है बाक में किस प्रकार की संग्या है यह बताना है प्रिती बर्स नदी में बाड़ आ जाती है 21 का आपको चेन करना है और यहाँ पर आपका राईस अंसर क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा बोली सर नदी की बात हो रही है तो नदी में बाड़ आ जाती है तो यहाँ पर आपका बिल्कु सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा जाती बाचक जाती बाचक यानि बी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा रॉबिन सर्मा जी है ना बी नम्मर जाती बाचक आपका सही होगा यहाँ पर फिर आगे बढ़ते हैं अंगला question हम यहाँ पर देखते हैं कि प्रिती बर्स नदी में बाढ़ आ जाती है है ना बाक में जाती बाचक संग्या है और जाती बाचक संग्या नदी, नंगर, परवत, पसू, लड़का है ना ये जाती बाचक संग्या की उधारना होते हैं और नि नीचे Self-Study Classes एप जो लिखा है वो आप पिले स्टोर से डाउनलोड कर लेंगे Self-Study Classes और कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या नहीं है ये आपको बतानी है बगुला है लड़का है आनंद है या फिर डांकु ये कौन सा नहीं है ये बतानी है नहीं बोले से लड़का तो जाती बाचक है है ना और बगुला ये भी जाती बाचक है है ना दांकु ये भी जाती बाचक है लेकिन आपका उत्तर क्या हो जाएगा आनंद आनंद हो जाएगा आनंद आपका बिल्कु सही है ठीक है डी नमबर डी नमबर नदी में बारा जाती है नदी का नाम नहीं लिया गया कि गंगा में बारा जाती है नदी का नाम नहीं लिया कि गंगा में बारा जाती है या नर्वदा में बारा जाती है नदी में बारा जाती है बरसात की मौसम में बारा जाती है तो किसी एक नदी की बात नहीं होई, है ना, नदी मतलब होता है क्या संपूर नदी, है ना, अगर बोलता कि बरसात के मौसम में नर्वदा नदी में बाड़ा आ जाती है, तो नर्वदा ये क्या है, व्यक्ति बाचक संग्या है, ठीक है, तो उक्त में आनंद जाती बाचक संग्या नहीं है, जिस संग्या सब्द से शंपूर जाती का बोध होता है बहाँ पर जाती बाचक होता है डीड आपमर आपका बिलको सही होगा कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या का है 23 गंगा स्वर्ग मनोस्त या फिर मंडल नदी में कर्फ्यूज नहीं हो नदी मतलब जितनी नदियां है पर कौन सा जाती बाचक संग्या है वो क्या है मनोस्त मतलब जितने भी मनोस्त हैं सारे मनोस्त इसमें जाती बाचक में आ जाएंगे और मैं बोलूं अगर कि क्या बोलूं बाबुलाल पटेल तो बाबुलाल पटेल क्या है ब्यक्ती बाचक संग्या है है ना ये भी माला बै तरागी क्या है ब्यक्ति बाचक संग्या है ना तो यह याद रख लेना तो इन मैंसे जाती बाचक संग्या क्या है मनुस ठीक है बी नमबर जिस संग्या सब्दे से उसकी संपूर जाती का बोध हो उसे जाती बाचक है ना मनुस पसू पसू जाती पक्छी गाउं गाउं भी आएगा गाओं मतलब जितने भी गाओं है सब है ना और मैं अगर बोलू आपके गाओं का नाम की मान के चलो हम कुछ बोलते दें जबलपुर तो जबलपुर क्या है यह ब्यक्ति बाचक संग्या है यह जबलपुर केवल एक है एक तो ब्यक्ति बाचक संग्या हो जाएगी आ बहावाचक संग्या कौन सी है इसपस्ट सौंदर सिस्ट या फिर यतिस्ट यानिकी 24 बहावाचक संग्या का हमें उधारन चेन करना है यहाँ पर खेम सिंग जी कपिल गर्ग और यहाँ पर इनमें एक बहावाचक संग्या है तो वो बहावाचक संग्या कौन सी है सौंदर है श्वंदर क्या है भाववाचक संग्या है तीक है जो संग्या सब्द गुरणधर्म दसा अवस्ता भाववादी का बोथ कराए उन्हें भाववाचक संग्या कहते हैं तो इनमें हम बिल्कुल पूरा देख रहे हैं दोस्तों की संग्या हम से बनती है लेकिन फिर भी हम कुछ गलत करके प्रस्ण आते हैं वो इसी प्रकार की प्रस्ण होते हैं जो हम अधिकांस गलत करते हैं तो संग्या को अच्छे से पढ़ना है प्रस्ण को अच्छे से पढ़ना है फिर उत्तर लगाना है कि कौन सा सब्द जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब स्वानम पांडे जी उत्तर इसका साय होगा हमालाय सब्ज जाती बाचक संग्या होते हुए भी योग रूड होने से ब्यक्ती बाचक संग्या है यह ब्यक्ती बाचक ए नंबर हमालाय ठीक है ए नंबर गंगा किस प्रकार की संग्या है दोस्तों गंगा गंगा बताना है हमें रबेंद्र सिंग्जी गंगा ब्यक्ती बाचक है भाव बाचक है जाती बाचक है समुः बाचक किसी का अंसर गलत नहीं आना चाहिए अब गंगा किस प्रकार की संग्या है 26 में और अधिकांस लोगों ने उत्तर बता रहे हैं कमला ठाकुर जी भी बता रहे हैं 26 का पड़ापट से सबी लोग बताएंगे मैं सारे आंसर देख रहा हूं किसी का प्रस्न भी गलत नहीं आने चाहिए है ना अंकुर जी फिर भी बता रहे हैं कांति उई के भी बता रहे हैं और राकेश जी भी बता रहे हैं तो जितने भी 4-5 लोग भी बता रहे हैं मैंने आपको कई बार बता दिया है यह पर यहां पर गलत नहीं करना साथियो एक गंगा क्या है गंगा क्या है? एक है कि बहुत सारी गंगा है, जल्दी बताओ, गंगा जब आपन लेते हैं असोग जी, तो गंगा क्या है? एक है, यूनेक है गंगा, अदुत्ती है गंगा, है ना? तो गंगा क्या है? एक, तो ये ब्यक्ती बाचक होगी कि जाती बाचक होगी? क्या होगी? देखो इसको अच्छे से समझना है गंगा दोस्तों क्या है ब्यक्ति बाचक है और अगर मैं बोलूं कि नदी नदी तो नदी मतलब होता है बहुत सारी नदियां जितनी भी है चाहिए वो नर्वदा हो गंगा हो सारी नदियां नदी के अंतर गताएंगे है ना ये गंगा एक नाम है और हम पढ़ते हैं कि किसी ब्यक्ति बस्तू या इस्थान के नाम को क्या कहते हैं संग्या कहते हैं है ना तो नाम आया यहाँ पर नाम और जहाँ पर नाम आता है बहाँ पर ब्यक्ति बाचक संग्या होती है है ना किसी एक ब्यक्ति का नाम होता है और जहां पर पूरी जाती का बोध होता है जाती बाचक संग्या जो लोग गलत कर रहे हैं वो तोड़ा सा अच्छे से इसको समझ लोग गलत नहीं होनी चाहिए किसी ब्यक्ति बस्तु इस्थान तथा नाम के गुरधर्म सुभाव का बोध कराने वाले सब्द शंग्या कहलाते हैं इनमें हम पूरी संग्या भी पढ़ रहे हैं केवल एक ब्यक्ति केवल एक ब्यक्ति बस्तु या इस्थान के लिए बस्तु के लिए या इस्थान के लिए जिस नाम का प्रियोग होता है उसे ब्यक्ति बाचक कहते हैं केवल एक ब्यक्ति के लिए चाहे वो गंगा हो, है ना, चाहे वो नर्वदा हो, चाहे बात करें अंकुर ब्यास हो, या चाहे बात करें लोकेंदर जी हो, ये क्या है, सिर्फ एक ब्यक्ति है, है ना, तो एक बस्तु है, ब्यक्ति है या इस्थान है, तो इसे क्या कहेंगे ब्यक्ति बाचक संग्या, जात जिस संग्या सबसे उसकी संपूर जाती हम अगर मनुस्त नाम लेते हैं मनुस्त तो मनुस्त एक नहीं है जितने भी संसार में मनुस्त हैं सबका बोध हो जाता है तो संपूर जाती का बोध कराने बाले जाती बाचक संग्या भाव आचक संग्या जिस संग्या सबसे पदार्त कि अबस्था गोण दोस धर्म आदी का बोध हो उसे क्या कहते हैं भाव आचक अबस्था अबस्था जैसे व्यक्ति की अबस्था क्या होती है वुडापा बचपन है ना जवानी ये अबस्था गोण है ना दोस धर्म आदी का अगर बोध हो रहा है तो वो भाव आचक संग्य ठीक है याद रख लेना अन्य दोबेद समू बाचक और द्रब बाचक संग्या हैं समू बाचक में जिन संग्या सब्दों के ब्यक्तियों बस्तूं आदि के समू का बोद हो वो क्या कहलाती है समू बाचक संग्या ठीक है ये आपको याद रख लेना है अब देखते हैं नीचे यहाँ पर आ जाते हैं अच्चे से पड़ो बहुत बढ़ गया तरीके से सही हो जाएगा यहाँ पर आते हैं की द्रभ बाचक, जिन संग्या सब्दों से किसी धातु द्रभ बादीपदार्तों का बोध हो उन्हें द्रभ बाचक संग्या कहलाते हैं दोस्तों अब गलत नहीं होने चाहिए द्रब बाचक हो ब्यक्ति या जाती बाचक अब देखते हैं किसका गलत होए बहन है समू बाचक भाव बाचक ब्यक्ति बाचक या जाती बाचक बहन क्या है जाती बाचक है कि भाव बाचक है या ब्यक्ति बाचक है प्रश्न किरमांग चेप्टर है वो आपको clear होनी चाहिए, फटाक से उत्तर बताओ सबी लोग, बहन है, क्या है, शमो बाचक है, बाव बाचक है, ब्यक्ति बाचक या फिर जाती बाचक, तो आपने बिलकुल सही आंसर बता रहे हैं सबी लोग कि सर, बहन क्या है, जाती बाचक, वेरिगोड, ब चासोक की बहन हो, अंकोर की बहन हो, सबी बहनों का यहाँ पर बोध हो रहा बहन से, यानि जाती बाचक, ठीक है, जिस संग्या सब्द से उसकी संपूर जाती का बोध हो जाता है, उसे जाती बाचक, बहन जाती बाचक है, ठीक है, दोरना किरिया से बनने बाली भावाचक दोड़ाना दोड़ दोड़ाई या फिर दोड़ भाग तो यह थोड़ा सा कठेन क्वेश्चन है लेकिन यहाँ पर आपको याद रख लेना है कि इसका सही उत्तर 20 का जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या होगा दोड़ना किरिया से बनने वाली जो भावाचक संग्या है वो कौनसी है दोड़ यानि की बी नमबर दोड़ बी नमबर अनंत जी बिलकुल सही आंसर है यहाँ पर देखो दोड़ना किरिया से बनने वाली भावाचक संग्या है क्या दोड़ जिस संग्या सब्द से किसी ब्यक ब्यक्ति बस्तू ब्यक्ति पसू आदी गोड़ दसा दसा और अबस्ता आदी का बोध होता है उसे भावाचक याद रख लेना है ना तो यहां पर क्या बनेगा दोड़ दोड़ बनेगा दोड़ द्रश्टी से सब्दों के भेद कितने होते हैं उत्पत्ति की द्रश्टी से स एक में उत्पत्ती की द्रश्टी से शब्दों के भेद कितने होते हैं चार आपको दिये हैं एक दो तीन या फिर चार तो यहां पर हैमलता जी उत्तर हो जाएगा आपका चार कितना हो जाएगा चार उत्पत्ती की द्रश्टी से शब्दों के भेद होते हैं चार और डी पर अंगला question रंग सब्द से किरिया बनती है तो कौन सी किरिया बनती है रंग से कौन सी किरिया बनेगी रंग से किरिया आपको बताने है कौन सी किरिया बन जाएगी यहां पर प्रश्ण किरमांक दो में रंग से जो बनने वाली किरिया है उस किरिया का नाम क्या है वो आपको चैन करना है चलिए तो फटाक से आप करें रंग से बनने वाली किरिया कौनसी है और आपने बताया किसा रंग से बनेगी कौनसी रंगना कौनसी बनेगी रंगना रंगना एक क्या है किरिया है तो यहां पर टू का अंसर हो जाएगा रंग से बनेगी किरिया बनानी है अपनको संदीब जी, रंग से बनने वाली किरिया होती है, रंगना, रंगना क्या है, किरिया, तो आपका C नमबर बिलकु सही हो जाएगा, रंग से रंगना किरिया बनती है, जिन सब्दों से किसी कार का करना या होना ब्यक्त हो, उसे किरिया कहते हैं, जैसे रंग और ना, किरिया में लास्ट में ना आता है करना जाना है ना देखना रंगना ये जो किरिया है तो इसमें रास्ट में क्या आता है किसी कार को करने का इसमें बोध होता है या फिर उसमें होने का बोध होता है ठीक है तो यहाँ पर जो बनेगी वो रंगना बनेगी रंगना यानि किसी नमबर ठीक उत्मावस्ता बताना है हाँ कल्पना जी प्रश्न किर्मांग तीन में चैन करना है आपको कि सब्द की उत्मावस्ता कौन्सी है निमनतम निमनता निमनतर या फिर नियून तो तीन का उत्मावस्ता बोला है उत्मावस्ता जो हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा निमन की उत्तमावस्ता होती है निमनतम और बी आपका बिल्कु सही है निमनतम है ना और उत्तरावस्ता पुछा हो दा तो निमनतर है ना यहाँ पर निमनतम होगा क्योंकि उत्तमावस्ता यहाँ पर पूछा है और अनुराग ने फल करीदे में कौनसी किरिया है अनुराग ने फल खरीदे, आप जब आप करोगे, प्रस्न करोगे, क्या खरीदे, क्या खरीदे, उतराया फल खरीदे, और जब उतर में आपको कर्म देख जाए, तो आपकी क्रिया हो जाएगी सकर्मक, और यहाँ पर आपका राइट अंसर क्या होगा, अनुराग ने फल खरीदे, इसमें कौन किरिया है और विलकुश ही बताया कि सर फल किसने खरीदे अनुराग ने अनुराग क्या है करता फल क्या है कर्म आपने क्या किया प्रस ने किया कि क्या खरीदे क्या खरीदे अगर उत्तर में आपको कर्म मिल जाए कर्म है ना तो आपकी क्रिया सकर्मक और अगर कर्म ना मिले तो आपकी किरिया अकर्मक, है ना, तो हमें उत्तर में आ गया क्या खरीदे, आपका उत्तर आ गया फल, और फल क्या है, कर्म, है ना, तो यहाँ पर आपकी किरिया कौन सी होगी, सकर्मक, जिस सब्द से किसी काल का होना, या करना समझा जाए, उसे किरिया कहते हैं, रचना की दश्टी सी क्रिया के दो भेद है सकर्मक और अकर्मक जो क्रिया कर्म के साथ आती है उसे सकर्मक क्रिया कहते है जैसे राम फल खाता है क्या खाता है फल खाता है ये कर्म के साथ आ रहा है अनुराग ने फल खरीदे सीता गीत गाती है क्या गाती है गीत गाती है है ना क्या खर कर्मक क्रिया के साथ कर्म नहीं होता तता उसका फल करता पर पड़ता है जैसे राधा सोती है क्या सोती है उत्तर मिल रहा के आपको क्या सोती है उत्तर नहीं मिला आपको कौन सोती है तब उत्तर मिलेगा लेकिन ये तकर्मक का उधारन नहीं है आप से सिर्फ क्या या किसे या उत्तर मिल जाए उसका तो आपकी होगी सकर्मक और उत्तर ना मिले तो होगी अकर्मक जैसे राधा सोती है क्या सोती है उत्तर मिला क्या नहीं मिला बोले सर क्या का उत्तर नहीं मिला है ना तो आपकी कौन सी हो जीगी अकर्मक कर्मक का अभाव है तथा रोती है किरिया का फल राधा पर पढ़ रहा है, राधा पर, तो कर्म का इसमें अभाव है, ठीक है, अब आपको पांच का उत्तर बताना है कि बोलने बाले बक्ता को क्या कहते हैं, जैसे मैं और हम ये बोलने बाला बक्ता क्या कहलाता है, अन्यपुरोस, उत्तम पुरोस, हाँ रोती है, रोती ह तो बिल्कुछ सही बताया आपने कि सरीच से बोले बाले बक्ता को कहते हैं उत्तम पुरुष क्या कहते हैं उत्तम पुरुष यानि बी नमबर ठीके बोले बाले बक्ता को उत्तम पुरुष कहते हैं जैसे मैं हम जबकी मध्यम पुरुष में तो आपका प्रियोग और अन होता है है ना तो उत्तम पुरुस में क्या होते हैं मैं और हम मद्यम पुरुस में तुम आप अन पुरुस में वह रामादी का यह प्रियोग होता है ठीक है अंगला कोस्ट्यन है प्रश्न किरमांग 6 में व्यूत पत्ती की दरश्टी से सब्द के कितने भेद होते हैं व्यूत पत्ती के दरश्टी से बताना है सब्द के कितने भेद होते हैं तेन, चार, पाँच या फिर दो यानि कि प्रशने के रमांग छै का चैन करना यहां पर ब्यूत पत्ती की द्रश्टी से बताना है माला बैरागी जी तो कितने होते हैं छै का बिलको सही आंसर आया कौन-कौन से कौन-कौन से होते हैं ब्यूत पत्ती के द्रश्टी से आपको योग रूड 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 यो सब्दों के खंडों का कोई अर्थ ना हो बेयोग रूड है ना जैसे मैं लिखूँ जल लिख दूँ और इसका अगर खंड करूँ जा अलग है ला अलग है लेकिन इसका क्या नहीं निकर रहा है कोई अर्थ नहीं निकल ला तो यह क्या हो जाएगा रूड यह क्या है रूड ना साला का बिद्याला है, यानि कि डौनों का अर्थ निकल रहा है तो वो क्या है? योग है योग है क्वा इक एक सब्द मैंने लिख दिया, पीता अबर, पीता लिख दिया और इसका तीसरा अर्थ निकल रहा है कोई पीला है अंबर जिसका तीसरा अर्थ निकल ला है अर्था स्रीक अशन तो बहाँ पर क्या होगा योगरूड बहुब्रही बचन के जितने बहुब्रही समाच के जितने भी उधारन होते हैं वो क्या होते हैं योगरूड सब्ध होते हैं ठीके योगेक और रूर्ट तो आपको समझ भी आ गया फिर अंगला आपको बताना है कि इनमें कौसा सब्द समू बाचक नहीं है लोग, घड़, बर्ग या फिर घड़ यानि कि साथ का उत्तर बताना है हमें इनमें से कौन सा सब्द समूबाचक नहीं है ये जो वियोत्पत्ती की आधार पर सब्द की तीन प्रेकार हैं दोस्तो इनमें हमें देखा जाता है कि आप सब्द को दो खंड में बनाएए अगर इनके सार्था कर्थ निकलते हैं है ना इनकी सार्ते कर्थ निकलती हैं तो ये दोस्तों क्या हो जाएंगे योगे नहीं निकलती है तो रूड ठीक है तो इसको याद रखेंगे इन में से कौन सा सब्द समूह बाचक नहीं है तो समूह बाचक नहीं है घर कौन सा नहीं है घर समूह बाचक नहीं है डी नमबर बिलकुस नहीं है, जो संग्या सब्द किसी समुदाय या समुद का बोद कराते हैं, उन्हें समुवाचक सब्द कहते हैं, वैसे घर सब्द समुवाचक नहीं है, अता है ए उत्तर डी अपयोक्त है, ठीक है, फ्रंगला क्वेस्चन आपको बताना है, कि जो सब्द विसेशन अ किरिया की विसेशन बताने वाले किरिया विसेशन और किरिया और दोस्तों विसेशन की अत्वा किरिया विसेशन की विसेशन जो बतला हैं, वो क्या कहलाते हैं, अपन बोलते ना कि किरिया की विसेशन बताते विसेशन हैं ना, और विसेशन और किरिया विसेशन इन्हें द सब्द विसेसर अत्वा किरिया विसेसर की विसेसर बताते हैं उन्हें प्रभी सेसर कहते हैं है ना प्रभी सेसर फिर अंगला कोस्चन आपके सामने है प्रश्ण किरमांक 9 में उमेश यादाव जी एह पुस्तक अभी छपी है रेखान के सब्द क्या है प्रश्न किरमांक 9 संग्या सर्वनाम विसेशड या फिर सार्वनाम विसेशड एह पुस्तक अभी छपी है रेखान के सब्द क्या है तब यहाँ पर आपका बिल्कुश सही आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा D number सार्व नामिक बिसेशन कौन सा हो जाएगा सार्व नामिक बिसेशन D आपका सही हो जाएगा ठीके सार्व नामिक बिसेशन एह पुस्तक अभी छपी है एह जो है सार्व नामिक बिसेशन होगी D number उक्त बाक में रेखान के सब्द सार्वनाम एक विसेशन है जब कोई सर्वनाम सब्द संग्या सब्द के पहले आए तता वह विसेशन सब्द की तरह संग्या की विसेशन बताए उसे सार्वनाम एक विसेशन कहते हैं है ना कि जैसे यह है यह सर्वनाम है उस तक क्या है संग्या है और इस संग्या के पहले क्या आ गया सर्वनाम आ गया और एह सर्वनाम क्या कर रहा है कि दोस्तों संग्या की क्या कर रहा है बिसेस्ता बता रहा है यहां पर तीक है तो भी क्या कहलाएंगे सार्वनाम एक बिसेस पेड़ से पत्ते गिरते हैं और आपने पड़ा होगा कि संप्रदान मतलब होता है क्या अलग होना है ना और पेड़ से पत्ते गिरते हैं तो रिखान के सब्द में जो कारक हो जाएगा कारक वो कौन सा हो जाएगा प्रशन किर्मा के दस में उत्तर आया है क्या अपादान कोई संप्रदान क्या होता है वेरी गोड आंसर अपादान है ना तो पेड़ से पत्ते गिरते हैं और इसका उत्तर होगा क्या अपादान ठीक है संग्या के जिस रूप से एक बस्तू का दूसरी से अलग होना पाया जाता है वो कहलाता है दोस्तो अपादान क्या कहलाता है अपादान है ना या पादान पक्षी उँची उड़ान उड़ रहे थे रेखान के सब्द कौन सी संग्या है उँची उड़ान उड़ रहे थे ब्यक्ती बाचक, जाती बाचक, भाव बाचक या समुव बाचक पक्ची उंची उड़ान उड़ रहते एक कौनसी संग्या है दोस्तों यहाँ पर बोले सर ब्यक्ती बाचक तो है इनाई यहाँ पर रेखान के जो सब्द है वो उड़ान सब्द है रेखान के कौन सा है उडान है ना यहां पर confusion नहीं हो ना अपादान से जुदाई होता है अपादान से जुदाई होता है अपादान से और उडान ये है उडान ये रेखान के थे और उडान में हमें बताना था तो उडान में भावबाचक है कौन सी है भावबाचक है ना भावबाचक उ हैं है ना भावबाचक संग्या गोण दोस धर्म अबस्था इनका वो दोता है तो भावबाचक तो यहाँ पर उडान सब्द का बताना था यहां में कौन सी संग्या है थीक है तो भावबाचक संग्या अंगला देख लेते हैं दोस्तों अंगला जो अपना प्रस्ण है वो है कि जिन सब्दों के सार तक खंड ना हो सकें और जो अन्य सब्दों के मेल से ना बने हो उन्हें क्या कहते हैं जो सब्दों के सार तक खंड ना हो सकें और जो अन्य सब्दों के मेल से ना बने हो उन्हें क्या कहा जाता है योगरूड योग एक रूड या फिर आवेकारी अगर आपको रूड या योगरूड समझ में आ गया तो यह उत्तर गलत नहीं होगा आप लोगों का बारा का अंसर देख रहे हैं कौन कौन गलत कर रहे हैं कौन सही कर रहे हैं तो बिकास जी प्रश्न किरमांक बारा मैं जीयस की किलास होती अभी चार बजे विक्की जी जिन सब्दों के सार तक खंड ना हो सकें और जो अन्नक सब्दों के मेल से ना बने हो उन्हें क्या कहते हैं तो लगवक सही लोगों ने बिलकुँ सही बताया कि सर उन्हें कहते हैं रूड और रूड सब्दों के सार तक खंड नहीं हो सकते हैं और ये अन्न सब्दों के मेल से नहीं बनते हैं ये वरनों के मेल से बनते हैं अन्न वरनों के हैं और इनके कोई सार तक खंड नहीं होते रूड सब्दों के, तो आपका C आंसर क्या हो जाएगा, C नमबर, ठीक है हाँ, अविकारी तो अव्य होते हैं, बिलकुल होते हैं आविकारी, जो सब्द अन्य सब्दों की योग से ना बने हों, और किसी बिसेश अर्थ को प्रगट करते हों, तथा जिनके टुकुणा का कहलाते हैं योगिक है ना, और बे सब्द जो योगिक होते हैं, किन्तु सामान अर्थ को ना प्रगट कर, किसी बिसेश अर्थ को प्रगट करते हैं, योगरूर कहलाते हैं, जिन सब्दों को रूप में कभी कोई परिवर्तन नहीं होता, उन्हें आविकारी सब्द कहते हैं, ये भी आपको पता है ठीक है और आब बेकारी क्या होते हैं अब्याय अब्याय होते हैं इनमें बेकार नहीं होता ठीक है बरणों के सार्थक समों को क्या कहते हैं बरणों के सार्थक समों को वर्णों के सार्थक समों को कहते हैं दोस्तों क्या सब्द सब्द कहते हैं तेरा में विल्कु सही है ये कि आदिक वर्णों से बनी हुई स्वतंत्रा सार्थक ध्वनी सब्द कहलाती है है ना कल किस प्रकार का सब्द है कल कल बताना है दोस्तों अब ये भी कॉस्चन गलत नहीं होगा अगर आपको रूड योग रूड समझ में आ गया है लोकेंद्र जी चौदा कल किस प्रकार का सब्द है और आपने बिल्कुछ सही बताया है कि सर कल की अगर बात कर रहे हो आजा अगर समझ में आर बाय कल किस प्रकार का सब्द है तो कल कहता है रूड रूड यानि की रूची पांडे जी 14-14 का बताया आपने हैमलता सिंग जी योग रूड क्यों बोल ला है आप आर बाय देखो रूड सब्द कौन होते हैं जैसे मैंने यहाँ पर लिखा कल कल लिख दिया ठीक है और यहाँ पर मैंने लिख दिया क्या यहाँ पर क्या लिख दें दसानन दसानन लिख दिया ठीक है तो यहाँ पर देखो कि यह जो कल है अगर इसके हम खंड कर दें यह से खंड कर दें यह ला अलग हो गया का अलग हो गया तो लाका कोछ अर्थ निकल रहा क्या बोलिसर नहीं निकल रहा काका निकल रहा नहीं निकल रहा अगर इनके कोई सार्थक खंड नहीं हो सकते यानि कि इनके खंड करने पर इनके अर्थ नहीं निकलते तो यह होते हैं रूड यह क्या होते हैं रूड अब जैसे पाठ साला है इसके सार्था खंड हो सकते हैं, जैसे पाठ एक, इसका एक अर्थ होता है, पाठ का, साला का भी एक अर्थ होता है, यानि कि दोनों की अर्थ निकल ला है, तो ये क्या कहलाती है, योग एक, है ना, दसानन, दसानन में क्या होता है, दसानन में होता है दोस्तों, कि इसका एक बिसेस अर्थ निकलता है, तीसरा अर्थ निकल रहा है, है ना, दस है आनन जिसके, अर्थात रावड के, तीसरा अर्थ निकल रहा है, ठीके, तो इस प्रकार से काल रूड है, पाट साला योगेक है, दसानन योग रूड है, है ना, और योग रूड के जितने उधारन होते है वो बहु ब्रही समास की होते हैं ठीके ये भी आपको व्याद रख लेना तो अंगला क्वेश्चन देखो कौन सा सब्द बिकल्प सूचक है क्योंकि लेकिन अत्वा या तथा बिकल्प सूचक सब्द कौन सा है पंद्रा का आंसर और यहां पर पंद्रा का जो आपका राइट अंसर हो जाएगा हाँ तीसरे अर्थ की चर्चा करते हैं उत्तर हो जाएगा क्या कौन सा सब्द बिकल्प सूचक है तो बिकल्प सूचक जो हो जाएगा वो क्या होगा अत्वा है ना हम पहले बोलते थे न अपने जब पेपर देने जाते थे कि बिग्यान के चमतकार निबंद लिखो अथबा अथबा गाय का निबंद लिखो तो इन वैसे या तो बिग्यान का लिख लो या फिर गाय का लिख लो यानि कि यह क्या हो जाएगा बिकल्प सूचक हो जाएगा कौन अत्वा तो डी नम्मर आपका बिल्कु सही है बेसब्द जो बाक्यांसों अत्वा बाक्यों में बिकल्प प्रिगट कर देते हैं उन्हें क्या कहते हैं दोस्तों बिकल्प सूचक कहते हैं ठीक है अगला देखो से बेवक्ती है, से बेवक्ती काई की बेवक्ती है, से, यहाँ पर से बेवक्ती बतानी है किसकी है, अधिकरण कारक की, अपदान कारक की, कर्म कारक की या उपर युक्त में से किसी की नहीं, से बेवक्ती किसकी मानी जाती है, और राइट आंसर आपका हो जाएगा बोलिसर से की बात करते हो तो अभी तो पड़ाता कि ब्रक्ष से पत्ते गिरते हैं और यह विवक्ति चिन्न जो होता है से वाला, यह होता है अपादान अपादान कारक का यानी बी नंबर ठीक है अपादान कारक बहे कारक है जो एक बस्तू का दूसरी बस्तू के साथ अलग होना बताता है अपादान है ना अपादान ये याद रख लेना ठीक है अलग होना बताता है अपादान और यहां आया है दान और दान हम क्या करते जब कोई चीज हम दान कर देते हैं कोई चीज दान कर देते हैं जैसे मैंने ये पुस्तक दान कर दी तो ये हम से क्या हो जाएगी अलग हो जाएगी दूसरे जगा पहुच जाएगी तो ये क्या हो ग दो पांच या तीन ब्रक्ष से पत्ती गिरते हैं अपने पढ़ा था न से उत्पत्ती के आधार पर सब देखे कितने भेध हैं उत्पत्ती उत्पत्ती हो रही दोस्तो ब्यूत्पत्ती के आधार पर हमने तीन देखे है ना रूड योगरूड और योगिक ये तीन देख अब हमें उत्पत्ती के आधार पर देखना है तो उत्पत्ती के आधार पर होते हैं दोस्तों पांच प्रिकार के पांच प्रिकार के होते हैं उत्पत्ती के आधार पर कौन कौन से होते हैं यह देखो सबसे पहला तो तत्सम पांच नहीं पांच नहीं पांच भी नहीं है चार होते हैं चार उत्पत्ती की आधार पर चार तत्सम तदवाव देशा जुर्बिदेशी चार होते हैं चार दी नहीं दी लगाना इसको कितने होते हैं अंकुर जी उत्पत्ती की आधार पर चार तत्सम तदवाव देशा है ना हाँ चार होते हैं ठीक है चार उत्पत्ती की आधार पर चार ब्यूत्पत्ती की आधार पर तीन सोला का क्या सेवे भक्ती चिन्ना पादान कारक्की तो है नई नई यहाँ पर संस्कार नहीं यहाँ पर यहीं भी होते हैं बो संकर नहीं होते देशा जुर्बिदेशी यह होते हैं ठीक है अब यहाँ पर देखो कि सिक्षा खालिस्तान मनुस्थ को उपर उठाती इस बाक में उचित निपात को रिक्तिस्थान में भरिये मुल रूप से चार ही होते हैं सिक्षा खालिस्तान मनुस्थ को उपर उठाती है इस बाक में उचित निपात को इस थान में भरिये संकर सब्द तो होते हैं लेकिन मोल रूप से चारी मान जाते हैं उत्पत्ति की आधार पड़ ठीक है बिभक्ती पूचा बिभक्ती से बिभक्ती चिन्न जुदाई नहीं से बिभक्ती भी अपादान से करण से भी आता है अपादान से भी आता है जवाब विबक्ती चिन्न की पूँचते तो से ही लिखते हैं इसमें अपादान से और करण से लेकिन करण से का अलग अर्थ होता है अपादान से का अलग अर्थ होता है तो ये नम्मर आपका बिल्कु सही होगा सिक्चा मात्र मनुस्थ को उपर उठाती हो प्रोक्त बाक में मात्र उचित निपात है जिसका प्रियोग करते हुए बाक को सार्थक बनाया गया है अंगला कोस्चन बताना है कि दो भासाओं के सब्दों को मिला कर बनाये गये सब्द कौन से है दो भासाओं को मिला करके आ गया ना वो शंकर बाला तो उन्नीस का जो आंसर होगा कि दो भुन भासाओं के सब्दों को मिला कर बनाये हुए जो सब्द हैं वो संकर है कुण से हैं शंकर यानि B-number ठीक है B-number बर्न संकर सब्द ऐसे होते हैं जो पूर्ण तक किसी एक भासा के बोली ना होकर दो भासाओं के सब्दों के मेल में निर्मित होते हैं जैसे हिंदी फार्सी के हो गए चमकदार मौंबत्ती इस प्रकार से है ना तो ये संकर सब्दोते हैं कुछ जो बिभिन भासाओं से मिल करके बनते हैं ठीक है यहाँ पर बताना है कि सीम ने कल खालिस्तान काम नहीं किया इस बाक के लिए सही निपात का चेहन करना है ये निपात कहला था निपात तो कौन सा हो जाएगा उत्तर होगा इसका हाँ हाँ सी नमबर संकर ये वाला संकर है वेरी गोड ये वाला संकर है 19 में दो भासाओं के सा वाला है ना यहीं पर भी कन्प्यूज हो जाते ये सी नमबर होगा आपका ठीक संकर सीमा ने, सीम ने कल भी, कल भी काम नहीं किया, कल भी काम नहीं है, डी नमबर आपका यहां पर सही होगा, डी ठीक है बीस का कल ही नहीं कल भी काम नहीं किया ठीक है निपात ऐसे अब्वे होते हैं जिनका प्रियोक किसी सब्द पाक में सब्द पर बल देने के लिए किया जाता है निपात कहलाते निपात भी अब पढ़ लेना सब्द के सब्द पर बल देने के लिए कल भी कामनी किया उसने यह तो निपात का कोई सोतंत रस्ते तो नहीं होता परन्तु जब यह निपात संग्या सर्वनाम किरिया और विसेसर के साथ अगर जो जाएं तो बाक्यों को क्या बना देते हैं प्रभाव साली गहरा बना देते हैं कुछ प्रमुक निपातों के उधार निम्रानुसार है ये निपात कहलाते हैं निपात पड़ देना दोस्तों कामे ही लोगों पर बनते हैं निपात बोले निपात क्या बलाया गई यह न निपात कौन कौन से हैं देखो तक भी मात्र केवल ही भर सी तो अताः तो यह आते हैं यह निपात कहलाते हैं अब आप उसको एक बाक दिया जाएगा और आपको पूंचा जाएगा कि निमने मैं से बताई इसमें निपात कौन सा है तो निपात आपको बताना होता है तो आपको याद रख लेना है कि तक भी मात्र केवल ही भर C तो ये निपात कहलाते हैं जो बाग्क को प्रभावसाली बना देते हैं बड़ाई ने मेज खालिस्तान बनाई है इस बाग्क में उचित निपात का चैन करना है तो कैसी बनाई है ठीक, करीब, लगभाग या सायद तो 21 में आपका हो जाएगा कि बड़ाई ने मेज ठीक बनाई है ठीक ठीक है इस तोरी ठीक ये नमबर ठीक बनाई है ये नमबर सही होगा ठीक है निपात बह अब्वय होते हैं जिनका कोई प्रताकस्ट तो नहीं होता परन्तु इनका प्रयोग किसी सब्द पर बल देने के लिए किया जाता है ठीक है तो इनको हमें याद रखना है पिर देख लेते हैं और भी महत्पूर्ण हैं जो सरस्वती बिद्याले बारवी कक्छा खालीस्तान है इस बाक में उचित निपात लगाना है सरस्वती बिद्याले बारवी कक्छा नहीं है तक है भोपाल है या फिर मैं है बाईस सरस्वती बिद्याले बारवी कक्छा तक है तक है यानि की बी नंबर ठीक है तक है तो बी आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा फिर यहाँ पर देखो क्या बात कर रहे हो मैंने तो सुना खालीस्तान नहीं इस बाक में रिक्तिस्तान पर निपात भरना है मैंने तो सुना ही नहीं मैंने तो सुना तो नहीं मैंने सुना सा भी नहीं मैंने सुना भी नहीं क्या लगाओगी आप सुना भी नहीं की सुना ही नहीं कौन सा निपात आगा दो मैं कन्प्यूज है प्रश्न किरमांग 23 और 23 का आपका सही होगा कि मैंने तो सुना ही नहीं सुना ही नहीं हम बोलते ना कि पता नहीं आपने क्या बोला था मैंने तो सुना ही नहीं तो D आपका बिलकुश सही होगा है ना वरणों से निर्मित स्वतंत्र इवं सार्तक ध्वनी खालिस्तान कहलाती है क्या कहलाती है वरणों से निर्मित स्वतंत्र इवं सार्तक कहलाती है क्या सब्द कहलाती है सब्द सब्द यानि बी नंबर ठीक है बी आपका बिलकुँ सही होगा नीचे दिये गए बाक में प्रियुक्त निपात सब्द को बताईए मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरा ना कोई इसमें हमें चेहन करना है कि इसमें निपात बताना है ऐसे question पूछे जाते हैं दोस्तों इसमें निपात बताना है आपको क्या होगा निपात नीचे दिये गए बाक में प्रियोक्त निपात सब्द को बताईए अब आप लोग निपात समझ गए होंगे कि निपात क्या कहलाते हैं है ना तो मेरे तो गिरधर ना अगर दूसरा ना कोई इसमें निपात कौन सा होगा पच्चीस संदीब जी बिलकुश सही मतलब आप लोग निपात समझ गए हैं क्या होती निपात है ना जो ठीक है तो उत्तर हो जाएगा हाँ डेली होटी है तो तो होता है तो है ना ये जो तो है ये क्या है निपात मेरे तो गिरधर नागर बाग को प्रभाव साली बना दिया गया मुझे नहीं लगता कि अब कभी निपात आए और आप गलत करके आओगे नहीं हो सकता गलत रचना की आधार पर सब्दों के खालिस्तान भेद होते हैं रचना की आधार पर सब्दों के भेद बताना है प्रशन किरमांग 26 रचना की आधार पर सब्दों के भेद होते हैं तो कितने होते हैं और 26 में हमें चैन करना है और आपका बिलकुश सही आंसर क्या होगा रचना के आधार पर या फिर ब्यूत पत्ती के आधार पर ब्यूत पत्ती या रचना के आधार पर आपका A नमर बिलकुस सही हो जाएगा A नमर हमें महान कर दिया एक कैसा बाक है आपसे बनता होगा कि बाक जो होते हैं बाक कितने प्रकार के होते हैं बाक से एक क्वेस्चन आपका अबस बन जाता है है ना तब यहाँ पर आपको बताना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे कि आपने हमें महान कर दिया एक कैसा बा बोदक निसेधार तक या फिर एक च्छा बोदक किस प्रकार का बाग होगा इस चार विकल्प हैं अंकुर जी आपने हमें महान कर दिया एक कैसा बाग हो जाएगा आपने हमें महान कर दिया यहाँ पर चार विकल्प हैं और चार में से आपका यहाँ पर बिल्कुस सही आंसर होगा क्या होगा दोस्तों आपने हमें महान कर दिया तो यह क्या होगा क्या हो जाएगा बिस्मियादी बोधक कौनसा हो जाएगा बिस्मियादी बोधक बाग ठीके जिन बाक्यों में हर्स सोक घरना आदी के भाव ब्यक्तों उन्हें बिस्मियादी बोधक बाग कहते हैं आपने हमें महान कर दिया एक ऐसा है बिस्मियादी बोधक ठीक है अंगला कॉस्चिन आपको बताना है अर्थ की द्रस्टी से बाग के कितने भेद होते हैं आपको बताना है अर्थ की द्रस्टी से कितने भेद होते हैं प्रश्ण किर्मान के दो में और यहां पर आपका बिल्कु सही आंसर होगा कि अर्थ की द्रस्टी से जो बाग के भेद होते हैं आठ परकार के होते हैं आ से अर्थ और आ से आठ ठीक है तो ये आठ प्रकार के होते हैं रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के होते हैं रचना की द्रश्टी से तीन प्रकार के ऐसा सार्थक सब्द समूह जो विवस्तित हो तथा पूरा आस प्रगट कर सके बाक कहलाता है बाक्यों का बरगी करन द द्रश्टियों से होता है अर्थ की द्रश्टी से तथा रचना की द्रश्टी से ठीक है अर्थ की द्रश्टी से बाक आठ प्रकार के विधी बाचक, निसेद बाचक, आग्या बाचक, प्रस्न बाचक, विस्मय बाचक, संदेह बाचक और एक्छा बाचक होते हैं ठीक है और मिस्त्र और संयुक्त- इरचना की दिरश्टी से तीन प्रकार के होते हैं और अर्थ की दिरश्टी से आठ प्रकार के होते हैं ठीक है अंगला आपको बताना है कि जिस बाक में एक उद्देश और एक बिधे होता है बह बाक क्या कहलाता है उस बाक को क्या कहते हैं मिस्र बाक, आस्रित बाक, सन्युक्त बाक या फिर सरल बाक तो जिस बाक में एक उद्देश और एक बिधे होता है उस बाक को क्या कहा जाता है चार विकल पे हमने पड़ा था कि सर जो सरल बाक होता है सरल बाक इसमें एक बिधे होता है है ना और एक उद्देस होता है ठीक है तो जिस बाक में एक उद्देस और एक विधे हो उसे कहते हैं हम सरलबाग ठीक है तथा एक किरिया होती है एक करता होता है उसे साधरने या सरलबाग कहते हैं जैसे बिजली चमकती है पानी बरसा जबकि मिस्रबाग में मुख उद्देस प्रश्ण किर्मांग को चार का उतर आप अपनी बात कह सकते हैं, अब तक सो गया होगा, बह ना तो स्वयम होता है स्वयम सोता है ना किसी और को सोने देता है जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है बिधान बाचक बाग बताना है प्रश्न किरमा की चार में कौनसा हो जाएगा बिधान बाचक बाग बाग से भी question पूछे जाते हैं और यहाँ पर आपको बिधान बाचक बाग का चैन करना है तब आपका यहाँ पर बिल्कुस सही आंसर क्या हो जाएगा कि जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है जाड़े की धूप बहुत प्यारी लगती है है ना वो आपका डी नमबर बिल्कुस सही हो जाएगा डी नमबर क्या है बाग अनेक प्रकार क हो सकते हैं इसे बिधान बाचक बाग क्या है जिन बाग्यों में किरिया के करने या होने की सूचना मिलती है उन्हें बिधान बाचक बाग कहते है जैसे जाड़े की दूप बहुत प्यारी लगती है तो बिधान बाचक बाग में क्या होता है किरिया के करने या होने की सूचना मैं हो बाग किस प्रकार का है आपकी यात्रा मंगल मैं हो किस प्रकार का बाग है लोकेंद्र जी है ना मुसकान जी कमला जी आरबाय सबी लोग बताएंगे कि जाड़े आपकी यात्रा मंगल मैं हो अपन कई बार पढ़ते ना कि सरे तो एक्छा बाचक है कैसा है एक्छा बात करते हैं दोस्तों एक्षा बाचक की कि जिन प्रस्ण में प्रस्ण में दिया गया बाग आपकी यात्रा मंगल मैं हो एक्षा बाचक बाग है और जिन बाग्यों में एक्षा आसीस सुपकामना आदी का ज्यान होता है उन्हें एक्षा बाचक बाग कहते हैं जैसे भगवा बाक होते हैं ठीक है मैं भी आपके साथ चलता किन्तु मेरा स्वास्त ठीक नहीं है एह उधारन बाक के किस भेद पर आधारत है संग्या उप बाक के मिस्र बाक के संयुक्त बाक के या इनमे से कोई नहीं मैं भी आपके साथ चलता किन्तु मेरा स्वास्त ठीक नहीं है तो यहा की द्रश्टी से बाग के तीन भेद होते हैं पहला होता है दोस्तो सरल बाग दूसरा मिस्र बाग और तीसरा होता है सन्युक्त बाग सबी लोगों को पता है तो यहां पर मैं अगर आपको एक ट्रिक से यह सरल मिस्र सन्युक्त बता देंगे यहां पर कुछ इसके बाचक सब् आपको पहचानना है कि किंतू आया तो आप क्या लगा दोगे सरल बाग ए मिस्तर संजुक्त बाग लगा देंगे जिसमें एक से अधिक सरल बाग समलित होते हैं वो संजुक्त बाग होता है ठीक है जिन बाग्तों में दो से अधिक सरल बाग समुच्च ब्योदक अभ्याओं और तथा एबम किंतू-परंटू, यानि कि मिस्र बाग बाही होगा, जिसमें और तथा एबम किंतू-परंटू से एक से अधिक बाग जोड़े होंगे, ठीक है, उन्हें संयुक्त बाग कहेंगे जैसे बात करें, कि मैं भी आपके साथ चलता किंतु किंतु मेरा स्वास ठीक नहीं है तो ये किंतु आया किंतु परंतु एबम तथा और ये सब दाते हैं सन्युक्त बाक में ठीक है अब यहाँ पर बताना है कि मोहन ने रभी की सिकायत की क्योंकि उसने मोहन को परिसान किया बाक निम्न मैसे किस सरल बाक से बना है किस से बना है प्रशन के लमांक साथ का चैन करिए सबी लोग रभी ने परिसान किया इसलिए मोहन ने उसकी सिकायत की रभी की परिसान के करणा मोहन ने सिकायत की या जब रभी ने परेशान किया तब मोहन ने सिकाइद की यहाँ पर हमें सरल बाक की से बना बताना है की कौन सा है चार व कट में से आप चैन करेंगे, आपको दिख रहा होगा सभी लोग को दिख रहा है तब यहां पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न किरमांग साथ में रभी ने परेशान किया इसलिए नहीं है रभी की परेशान के कारण मौहन ने सिकायत की ये भी नहीं है जब रभी ने परेशान किया तब तो ये भी नहीं है उत्तर क्या हो जाएगा कमला ठाकुर जी वेरी गूड उत्तर होगा कि मोहन ने रवी से परिशान होकर उसकी सिकायत की यह आपका सरल बाक होगा D नमबर ठीक है D आपका बिलकुँ सही हो जाएगा अब यहाँ पर देखें कि जिन बाक्यों में केवल एक ही उद्देस है और एक ही बिधे है उन्हें सरल बाक साधन बाक कहते हैं प्रस्न में दिये गए बाक्यांस मोहन ने रवी की सिकायत की क्योंकि उसने मोहन को परिशान किया का सरल वाक मौहन ने रवी से परिशान होकर उसकी सिकायत की से वना है जबकि बाकी बिकलपों में मिस्रित वाक्यों के उधारन दिये गए है है ना अब यहाँ पर राम पढ़ता है वाक कैसा है राम पढ़ता है एक उद्देश और एक बिधे है तो कौनसा हो जाएगा सरल होगा की मिस्र होगा तो आपको बताना है दोस्तों सभी लोग लाइक कर देना कि राम पढ़ता है बोले सर एक उद्देश और एक बिधे हो बहाँ पर आपका हो जाता है कौनसा बाग शरल बाग सरल यानि एक नमबर राम पढ़ता है यही एक सरल बाग है राम क्या है करता और पढ़ता क्या है किरिया ठीक है तो और यह चीज़ आपको याद रखनी है अबिता जी तो यहाँ पर प्रश्न किर्मां के नौ में मिस्र बाग पहचानना है अच्छे लड़के परिस्रीमी होते हैं उसने कहा मैं निर्दोस हूँ लोग परिये कभी का सम्मान सभी करते हैं या फिर परिस्रीमी चात्र अवस्त्र सपल होंगे तो नौ का आंसर आपको च कुंसा हो जाएगा दोस्तों B नंबर बी नंबर जो है वो बिलक्त सही होगा उसने कहा मैं निर्दोस हूँ ये मिस्र बाग है जिन बाग्कियों में एक मिस्र बाग है या परिदान बाग हो अनना सृत्त ओप बाग उने मिस्रित बाक कहते हैं है ना इनमें एक मुक उद्देश और मुक बिदे के अलावा एक से अधिक समापिका किरियाई भी होती है वो प्रोक्त बाक मिस्रित का मिस्र बाक है यानि कि उसने कहा मैं निर्दोस हूँ मैं निर्दोस हूँ है ना उसने कहा ठीक है तो एक से अध अर्थ की द्रश्टी से कौन सा बाक है अरे मुझे तो ऐसी उम्मीद नहीं थी अर्थ की द्रश्टी से बाक क्या है संदेह बाचक शंकेत बाचक बिस्मय बाचक या फिर प्रस्ण बाचक तो कौन सा हो जाएगा अरे मुझे तो ऐसी उम्मीद नहीं थी अर्थ की द्रश्टी से ये जो उत्तर हो जाएगा अर्थ की द्रश्टी से बाग आठ प्रकार के होते हैं और यहां पर हो जाएगा आपका कौन सा बिस्मय सूचक बिस्मय सूचक उप्रोक्त बाग अर्थ की द्रश्टी से बिस्मय बाचक बाग है जिन बाग क्यों से आश्चर घेरना क्रोध सोक ह यहना आदी भावों की अभी व्यक्ति होती है उन्हें बिस्चमय सोचक कहते हैं यहाँ पर अरे मुझे तो ऐसी उम्मीद नहीं थी मतलब यहाँ पर क्या हो गया आश्चर हो गया कि आश्चर का काम तो आश्चर के भाव हो रहे हैं या फिर घिरना के भाव क्रोद के भाव य लिए गैंद लाता है बाग में प्रियुक्त कारक कौनसा है प्रियुक्त कारक बताना है प्रियुक्त कर्मा के ग्यारा में मौहन के लिए गैंद लाना तो उत्तर आपका क्या होगा कमल मौहन के लिए गैंद लाता है बाग में प्रियुक्त कारक कौनसा हो जाएगा कारक बतान है तो हमने पढ़ा है ना क्या पढ़ा है कि जो के लिए है के लिए ये क्या है कारक है यानि बी नमबर ठीक है बी नमबर जी है बिलकुँ सही है बाक में प्रियुक्त कारक के लिए है जिसके लिए क्रिया की जाती है तबा जिसे कोई बस्तू दी जाती है वहां संप्रदान का रक होता है इसका विवक्ति चिन्न क्या है के लिए ठीक है के लिए अरे आप भी हैं बाक को अर्था अनुसार पहचानिये अरे आप भी हैं संदेहार तक है संकेतार तक है बिस्मया बोधा के या फिर प्रशनार तक बाक है कौन सा बाक के अहां पर हो जाएगा पूजा जी कौ आप भी हैं बाग को अरथा अनुसर पहचानना था तो यहां पर आपका बिलकुश सही आंसर होगा कौँशा बिसमय बोदक है ना अरे आप भी हैं बिसमय बोदक बाग है जिन बाग क्यों से आश्चर घिरना क्रोध सो कादी भावों की अभीव्यक्ति हो वो बिसमय सूचक बाग होते हैं एक कोस्टिन भी पूचा जाता है है ना अब आपको बताना हनी केतन की पूर्ण भाग के अनिवार संगठन है तो कौन है उद्देश और किरिया करता और कर्म उद्देश और विधे किरिया और करता तो अमरजीत जी पूर्ण भाग के अनिवार संगठक कौन से होते हैं पूर्ण भाग के तो यहाँ पर पूर्ण बाक्त के जो अनिभार संगटक होते हैं वो होते हैं दोस्तों कौन से उद्देश और बिधे उद्देश और बिधे ये पूर्ण बाक्त के अनिभार संगटक होते हैं यानि कि बह पूर्ण बाक को होगा जिसमें उद्देस हो और विधे हो है ना बही पूर्ण बाक कहलाएगा पूर्ण बाक के अनिवार संगठक उद्देस और विधे हैं जिसके बारे में बात की जाए इसे उद्देस कहते हैं जिसके बारे में बात की जाए उसे उद्देस कह रहते हैं है ना क्या तुम लड्डू खाओ बाक कर्म बाच्च में होगा क्या होगा कर्म बाच्च में ये कौन सा बन जाएगा दोस्तों कर्म बाच्च भी आपने पड़े हैं यहां पर है कि क्या तुम लड्डू खाओगे खाओगे है ना तो यहां पर हमें कर्म बाच्च ब बात आती है तो जब कर्म बाच्च की बात आती है तो यहां पर है क्या तुमसे लड्डू खाया जाएगा क्या तुमसे लड्डू खाया जाएगा यानि बी नम्मर आपका बिल्कुश सही होगा क्या तुमसे लड्डू खाया जाएगा यहां पर देखो जिस बाक में कर्म प् वाया है क्या तुम से लड़ू खाया जाएगा ये कर्म प्रधान है यहां पर और कर्म प्रधान जहां पर होता है बहां पर कुंसा हो जाता है कर्म बाचक कुंसा हो जाता है दोस्तों कर्म बाचक जहां करता की प्रधानता हो बहां पर करतरी होता है करतरी बाच और जहां पर भावों की प्रदानता हो, बहाँ पर भाव बाच होता है, है ना, तुम क्या कर रहे हो, इस बाक का बिधी बाचक क्या होगा, तुम क्या कर रहे हो, अधिकान से लोग पूछते हैं, आप जब भी बात करती हैं, फोन में करती हैं, पर आपन बोलते हैं, तुम क्या कर रहे हो, ह होती है बहाँ पर आपका बिधी बाचक हो जाता है जहां पर कुछ करने और कुछ होने की तो तुम क्या कर रहे हो इसका बिधी बाचक बाक बनाना है तो हम पूछ लेंगे तुम कुछ कर रहे हो तुम कुछ कर रहे हो तो जहां पर करने और होने की बात होती है बहाँ पर बाचक बाचक होगा, है ना, ये भी आपको याद रखना है, और इसमें तुम कुछ कर रहे हो, ये बिदी बाचक हो जाएगा, क्यानि आपका उत्तर क्या हो जाएगा, B नमबर हो जाएगा, C के पंकट जी, इसको याद रखेंगे, B नमबर को, ठीक है, फिर आंगे देखते ह आंगे जो अपना एक प्रशन है, कि नमबर वैसे किस बाच में सब्द नर्मार संबंदी असुद्धी है, सब्द नर्मार संबंदी असुद्धी कौनसे बाच में है, बे एक लब्द प्रतिष्टित व्यक्ति है, उनकी आपस में घनिष्ट मित्रता है, मित्रता थी, भारत में कई प्रादेशिक भासाएं हैं लड़के खेल रहे हैं अब आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर की बाक में सब्द निर्मार संबंदी जो असुद्धी है वो कौनसी है हमें चैन करना है यहाँ पर और बाल सुदा जी स्वनम पांडे जी जो उत्तर इसका सही हो जाएगा सोला का वो हो जाएगा एक नमबर कौनसा है सब्द निर्मार संबंदी जो एक बाक में है बे एक लब्द प्रतिश्टित व्यक्ति हैं एक नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा एक नमबर धरमेंद्र जी ठीक है अंकुर जी एक नमबर सही है उनकी आपस में गनेश्ट मित्रता है सही है भारत में कई प्रादेशिक भासा हैं लड़के के लिए तो एक नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा हे भगवान मेरी रखषा कीजिए भाक मेरी रखषा कीजिए बाक में कारक पहचानिये शंबंद कारक शंप्रदान कारक शंबोधन या फिर कर्म कारक ए बताना है हमें हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए इसमें जो बाग कहे वो कौन सा है हम बोलते ना कि वो है संबोधन हम क्या कर रहे हैं संबोधन कर रहे हैं यानि इसी नमबर आपका बिलकु सही होगा संबोधन कारक जिसमें किसी को बुलाने अत्वा सचेत करने का भाव प्रगट होता है उसे संबोधन कारक कहते हैं यह आपको याद रख लेना और संबोधन चिन अपको इस प्रकार से लगा जाता है भगवान मेरी रक्षा करनाавать है ना संबोधन कारक हो जायेगा ओह मेरा सिर फटा जा रहा है बाक को अर्थ की द्रश्टी से पहचानना है तो कौनसा हो जाएगा ओह मेरा सिर फटा जा रहा है यहाँ पर बाक कौनसा होगा और अठारा का बिलको सही बताया है कि यहां पर हो जाएगा बिस्मय बाचक है ना उप्रोक्त बाख अर्थ की दर्ष्टी से बिस्मय बाचक बाख है जिन बाख्यों में आश्चर गिरना क्रोध सोकादी के भाव अभी ब्यक्त हों उसमें बिस्मय बाचक बाख होता है ठीक है भगवान करे तुम जल्दी अच्छे हो जाओ उधारन कैसा है विधी बाचक है संकेत है एक्छा से आप बोल रहे हो या बिस्मय बाचक है भगवान करे तुम जल्दी ठीक हो जाओ किसी के प्रेसर में तो नहीं बोल रहे हैं एक्छा बाचक बाग, बाग सब्दों का बहत समू है जिसके बोलने से पूरा का पूरा अर्थ स्पष्ट हो जाता है और बाग अनेक प्रकार के होते हैं दोस्तों, है ना आपको पता है अर्थ के आधार पर बाग आठ प्रकार के, रचना के आधार पर बाग तीन प्रकार के, मैंने आपको कई बार बताया है कि आ, अर्थ में जब हम अर्थ लिखते हैं, तो यहाँ पर आ आता है, पहले आ, आ से अर्थ और आ से आठ, आठ भी लिखो तो आठ, तो अर्थ के आधार पर आठ, और जब हम रचना लिखते हैं, यह प्रशन भी कई बार पूचा गया, तो र तीन वरन आते हैं, तो रचना की दरश्टी से तीन परकार के, अर्थ की दरश्टी से आठ परकार के, रचना की दरश्टी से तीन परकार के, उसका मुख चंद्रमा के समान सुंदर है, इस बाक में साधारन धर्म कौन सा है, तो आपने चैन भी कर लिया है, कि साधारन जो ध धर्म है धर्म है वो क्या है चंद्रमा है क्योंकि चंद्रमा के समान सुन्दर है तो साधरन धर्म जो है वो क्या है चंद्रमा ठीक है यह चीज आपको याद रख ली निस उन्होंने राह में काटे बिखेर दिये और स्वयम कुंज की ओट में छिप गए बाक का कौन सा प्रका है बाक का प्रकार चेहन करना हमें 21 में सभी लोग लाइक जरू कर देंगे रात में 11 बजे भी अपनी जीके की किलास होती है बो भी जरूर अटेंड करें है ना और दोस्तों चार बजे नेक्स्ट किलास बिज्ञान की होगी और करेंट अफेर्स का वीडियो भी सुवे आ रहा यह जो बाक के है दोस्तों इस सन्युक्त बाक है बिखेर दिये और स्वयम कुण्जी की ओट में चिप गए यह आपका मिस्रित नहीं होगा यह आपका सन्युक्त होगा सन्युक्त यानि की सी नमबर इसका सही हो जाएगा अधिकांस लोगोंने डी बता दिया यह डी नहीं ह दोस्तो इस सी है 21 का उन्हों ने राह में काटे बिखेड़ दिये सुयम कुंजी की ओट में छिप गए बाक सन्युक्त बाक का उधारन है अनेक या दो या दो से अधिक स्वतंत रुप बाक्तियों का समूव जो अर्थ के लिए एक दूसरे पर क्या हो आस्रित हो सन्युक्त बाक कहलाते हैं जब कि साधान बाक उसे कहते हैं जिसमें ये कुद्दे सुरेक विधे होता है है ना तो यहां पर एक और सब्द आया है कौन सा और और आया है तो और से ही आप पहचान जाते कि सर ये क्या है सन्युक्त बाक है इसके कुछ बाचक सब्द होते हैं तो इनको भी आपको अभी अपने पढ़ा था ना कि सन्युक्त बाख में कौन कौन सी आते हैं है ना वो पढ़ा था किंतु परंतु और तथा एबम ये जो सब्द आते हैं ये बाख में अगर आ गए तो मान की चलो कि वो सन्युक्त बाख है सी दी सी अगर आपको समझ में नहीं आता तो फिर आंगे से यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि निम्न मैंसे मिस्ट बाख कौन सा है मैंने आश्चर से कहा कीड़े है ना उसने नीना का ब्रोध नहीं किया और बड़े धैर और लगन के साथ मौके का इंतिजार करता रहा अब मुझे पूरी बात समझ में आ गई आकर क्या कहना चाह रहा है तो मिस्ट बाख का आपको बताना है कि कौन सा हो जाएगा मिस्ट बाख यानि कि आपका प्रश्न किरमांक 22 22 का उत्तर क्या हो जाएगा और यहां पर जो है दोस्तो वो क्या है यहां पर आपका जो है यहां पर आपको मिस्ट बाख की पहचान करनी है तो यहां पर यह तो आपका क्या है सन्युक्त हो गई गलत लिग गया है यहां पर है न यह यहां पर जो है दोस्तो वो उत्तर गलत लिग गया है यह देखो यहां पर कि जिन बाख को में दो या दोस्या देख सरल बाक समुच्चे बोदक अब्याओं और तथा पर परंतु आदी से जुड़े हो उन्हें सन्युक्त बाक कहते हैं जैसे उसने मीना का ब्रोद नहीं किया और बड़े धैर सेधात यह आपका एक सन्युक्त बाक हो जाएगा है ना यहाँ पर मिस्टर पूचा गया है तो यहाँ पर मिस्टर का उधारन भी नहीं है ठीक है इस सन्युक्त हो जाएगा सन्युक्त है ना इस परकार से सन्युक्त बाक मिस्टर बाक कैसे कहते हैं यह बताना 23 का अंसर जिन में एक ही करता और एक ही किरिया होती है जिन में एक से अधिक प्रधान उप बाक हो हो और चीज हमें बतानी है, हाँ लोग किंदर जी, 23 मिस्र बाग किसे कहते हैं, मिस्र बाग आपको बताना है, और बोले सर, कि जिन में एक साधारन बाग तता उसकी अधीन दूसरा उप बाग को हो, वो कहलाता है आपका कौन सा, मिस्र बाग, वो क्या कहलाता है जिन में एक साधरन बाग होता है और उसकी अधीन दूसरा उपबाग होता है वो आपका मिस्र बाग कहलाता है देखें कि जिन बाग को में एक मुक तथा प्रधान बाग हो और अन्य असरत उपबाग होने मिस्रत बाग कहते हैं जैसे बात करें कि इन में एक मुख उद्देश और मुख बिदे के अलावा एक से अधे समापी का किरियाय होती है जैसे यदि परिस्रम करोगे तो उत्रिन हो जाओगे परिस्रम करोगे तो उत्रिन हो जाओगे है ना तो जो उत्रिन हो जाओगे वाला है पूरन रूप से इस पर depend है कि परिस्रम करोगे तो उत्रिन हो जाओगे ये क्या है उपबाग कहे मैं जानता हूँ कि तुमारे अक्षर अच्छे नहीं बनते तो जो दूसरा उपबाग होता है वो पहले उपबाग पर पूरा depend होता है है ना तो ये भी आपको याद रख लेना है जिन बाग क्यों में आग्या प्रातना उद्देस आदी का ग्यान होता है उन्हें बाग कहते हैं उन्हें कौन सा बाग कहते हैं जैसे बाजार जाकर फल ले आओ मौहन तुम बैठकर पड़ो या फिर बड़ों का सम्मान करो तो इन्हें क्या कहा जाता है ये बताना है 24 में कि जिन बाग क्यों में प्रातना उद्देस आग्या प्रातना उद्देस आदी का ग्यान होता है वो बाग क्या कहलाती है तब हमने पड़ा भी है कि जिसमें आज्यां हो प्रातना हो या उद्देस्त हो उसमें दोस्तों आपका कौनसा हो जाएगा आज्यांबाचक हो जाएगा आज्यांबाचक है ना? तो आपका जो सा नमबर है C नमबर आग्या बाचक बिल्कु सही है जिन बाग्यों में आग्या प्रात्ना उद्देत आधी का ग्यान होता आग्या बाचक बाग कहलाते हैं है ना अब आपको बताना कि या तो तुम सुधर जाओ या बिद्ध्यालाई से निकल जाने के लिए तयार रहो इसमें कौन सा बाग होगा सरल बाग संयुक्त बाग मिस्र या फिर उप्रोक्त मैं से कोई नहीं कौन सा बाग हो जाएगा दोस्तों और यहां पर अपन ने देखा कि सर हमने अब भी उपर पड़ा था कि संयुक्त बाग में या या सब्दाया या तो तुम सुधर जाओ या बिद्ध्यालाई से निकल जाने के लिए तयार हो जाओ यानि कि एक से अधिक सरल बाग जहां पर जो होता है वो सही हो जाते ठीक है तो या तो तुम सुधर जाओ या बिद्ध्यालाई से निकल जाने के लिए तयार हो जाओ तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा संयुक्त बाग हो जाएगा संजै जी बिलकु सही है संयुक्त बाग हो जाएगा इसके कुछ बाचक सब्दा आपको देखना है दोस्तों यहा लगाना है सन्युक्त बाक, और बाक को भी आपको पढ़ लेना है है थोड़ा सा, है ना क्युकि कभी कभी ये ढिस्टर्ब हो जाता है कभी-कभी, मलब 59% भी नहीं, बाकि कभी-कभी इसमें तथा आपको अचा जाय है अपर आ जाए तो कभी कभी ये वो हो जाता है अप बाद है अप बाद हो जाता है ना तो बाग को भी पढ़ लेना है और और तथा एबम पर परन्तु ये अगर सब दा रहे हैं तो उनको मानके चलना है 95% की इसमें कौन सा होगा सन्युक्त बाग होगा ठीक है ये भी आपको देख देना है और तथा एबम पर परन्तु ठीक है इस सन्युक्त बाग का बाग की एक पहचान होती है है ना अब यहां पर देखें कि राम ने मोहन की गाड़ी खरीदी इस बाग का मिस्र बाग में रूपांतर क्या होगा गाड़ी खरीदी मोहन ने राम की राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मोहन की थी राम ने मोहन की गाड़ी खरीदी या फिर उप्रोक्त में कोई नहीं तो मिस्टर बाक्त आपको बताना है कि मिस्टर बाक्त में रूपांतर कर दिया तो यहां पर दोस्तों सामान सा question है कि राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मौहन की थी जो मौहन की थी है ना तो ये जो बाक दूसरा वाला है पूर्टा इस पर depend है कि राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मौहन की थी ये इस प्रकार से मिस्तर बाक होता है मिस्तर बाक की अगर बात करें तो उन बाक्यों को क यहां पर अगर बात करें कि राम मोहन ने मोहन की गाड़ी खरीदी का मिस्तर बाक होगा रूपांतर करने पर बना बाक है कि राम ने उस गाड़ी को खरीदा जो मोहन की थी नेक्स्ट आपको बताना है कि जिन बात को में किरिया करने या होने की सूचना मिले उने बाक कहते हैं जैसे मैंने दूद पिया किरिया हो रही है राम पढ़ रहा है तो इसमें हमें सूचना मिल रही है कि किरिया हो रही है तो किरिया हो रही है तो किरिया होने का और दोस्तों जिन बाक्यों में किरिया करने या होने का अगर बोध मिले सूचना मिले तो बहाँ पर जो हो जाता है अपना कौंसा हो जाता है अपन पढ़ रहे हैं वो होता है बिधान बाचक बिधान बाचक हो जाता है कांती जी है ना बिलको सही अंजू जी किरन जी जिन बाक्यों में किर से बोलते हैं बहाँ पर एक्छा बाचक बाग होता है नहीं अपर आग्यां प्राथना उपदेश दिया जाता है बहाँ पर आग्या बाचक हो जाता है फिर 28 का आपको चैन करना है कि निम्लकित बाज के लिए नीचे दिये विकल्पों में ऐसे बाग की प्रकार को चुनित करना है इस्वर करे तुम्हारा जीवन सुखमाए हो अब आप एक्छा से बोल ला हो कि किसी के प्रेसर में बोल ला है बोले से किसी के प्रेसर में नहीं बोल ला है अंदर से आवाज निकली है कि इस्वर करे आपका जीवन सु लोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी लिया है तो कोट्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो self study classes इस प्रकार से जब आप play store से करते हैं तो यह आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस प्रकार से self study classes आपको सर्च करना है और ऐसे icon में आपको app मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तों हम देखें कि play store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study इस्टर करना है यहांसे आप इंस्ट्राल करेंगे तो बहाँ पर आपको नंबर माँगेगा गेमेल नंबर माँगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर्ड करके आंगे बढ़ेंगे